नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है agriculture adda247 में। मेरा नाम है सुधांशु और मैं आपके सामने आज एक पेपर डिस्कस करने वाला हूं। क्या है ये, पहले मैं आपको सारी चीज़ें एक एक करके बताता हूं। bihar BAO जिसकी वैकेंसी इस समय आपके सामने चल रही है, फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो जाएगी 15 से, तो आप सभी लोग फॉर्म भरेंगे बिल्कुल। लेकिन पेपर से पहले पेपर का लेवल जानना बहुत ज़रूरी होता है। उसी क्रम में हम आपके लिए पेपर का लेवल आपको बताने वाले हैं। ये सामने जो आप पीछे पेपर देख रहे हैं बच्चा, ये SADO का पेपर है और ये पेपर अभी तक जो भी 2014 के बाद BAO की वैकेंसी जो सामने आई है, ये हमारी 10 साल बाद जो आपको देखने को मिली है। इसमें पेपर जो था पहले वो सब्जेक्टिव होता था, अब की बार ऑब्जेक्टिव होया, हो रहा है। तो बहुत सारे बच्चों को दिमाग में लग रहा है कि सर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन फिर कौन से हो सकते हैं। मैं आपको एक एक करके सारी चीजें बता रहा हूं। ये SADO का पेपर है, एग्रोनॉमी 2017 सत्र जो आपका सस्य विज्ञान है उसका पेपर था, ठीक है। अब हम आपको यहां पर कुछ चीजें दिखाएंगे, जैसे क्या है ये, कैसे कैसे काम करता है। देखो दोस्त, यहां पर आपको क्या क्या चीजें पूछी गई थी। यह हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में था, ठीक है। इसके बारे में भी हम आपको सारी बातें बताएंगे कि हरित क्रांति के बारे में लिखिए, कुछ फसल पारिस्थितिकी के बारे में पूछा गया। ये पूछे गए प्रश्न तो हम आपको बाद में दिखाएंगे। ये आपके जैसे मेंडल का नियम पूछा गया था, ऐसे उत्परिवर्तन पूछा गया था, लेकिन हम आपको ये नहीं कराने वाले हैं। ये सारे हमारे कॉन्सेप्ट हैं जहां से प्रश्न ज्यादा उठाए जाते हैं। इस प्रकार का पेपर आया था। हम आपको जो पेपर करा रहे हैं वो ये पेपर है, ये बिहार का agriculture एग्जाम का पेपर है, ठीक है, जिसमें आपको सेम सेम जो सब्जेक्ट आपके यहां पर है वही सब्जेक्ट यहां पर पूछे गए थे। agriculture एग्जाम का ये पेपर आपके सामने डिस्कस कराने वाले हैं। लेकिन आप कहेंगे सर ये पेपर तो इंग्लिश में है, तो आप क्या करें, हम आपको ये पेपर इंग्लिश में नहीं, हम आपको ये पेपर हिंदी इंग्लिश दोनों भाषाओं में कराने वाले हैं। एक बार आप पेपर को देख लें, आपने देख लिया हो तो बहुत अच्छी बात है। इसमें 100 प्रश्न है आपके, ठीक है। ये आया हुआ बिहार के agriculture एग्जाम में ही है, ठीक है। और इस तरीके से हम आपको क्वेश्चन का पूरा लेवल आपको एक बार बताना चाहते हैं। बहुत सारे बच्चे इसको जो आंक रहे हैं कि चलो ठीक है, हम नेमरा सुंडा हो गया, हम अरुण कात्यायन जैसे किताबों से पढ़ के क्या कर सकते हैं। तो दोस्त हम पहले आपको एग्रोनॉमी का लेवल दिखाएंगे, हॉर्टिकल्चर का लेवल दिखाएंगे, तब आपको खुद ही लगेगा कि यार हाँ, बहुत सारी चीजें इसमें आपकी ज्यादा यहां पर क्या बेहतर है, ठीक है। देख लिया आपने, ठीक है। ये टोटल 100 क्वेश्चन है, आप जो देख रहे हो ये सारी चीजें वही हैं, ठीक है। अब हम क्या करें, अब हम आपको एक एक करके इनके बारे में कराना शुरू करते हैं। अब हम अपनी पीडीएफ छोड़ के पीपीटी पे आते हैं, ठीक है। ये रही हमारी पीपीटी और दोस्त यहां से हम लोग शुरू करेंगे अपने प्रश्नों को। पहला प्रश्न बिहार लोक सेवा आयोग के, ये जो हमारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है बिहार agriculture के ही है। एक बार आप शुरू करेंगे क्वेश्चंस को करना, आपको खुद ही लग जाएगा कि लेवल क्या है, ठीक है। मेरी बात को समझ गए हैं? चलिए पहला प्रश्न आपके सामने आता है, भारत में वेयर हाउसिंग कॉरपोरेशन एक्ट कब पारित हुआ था? चलिए आंसर देना शुरू कर देंगे भाई, आंसर देना शुरू कर देंगे, सारे बच्चे आंसर देंगे इसका। आपके सामने हिंदी और इंग्लिश दोनों में भाषाओं में यह है, आप सिर्फ जल्दी से आंसर देंगे, ठीक है।
हाँ बिल्कुल, आ, मनीष, दीपेश, अमित, बहुत बहुत, अंशिका जी, बिंद्रेश, सभी को बहुत बहुत गुड इवनिंग। ठीक है, आंसर देंगे भाई सभी लोग। आ, चलिए ठीक है, बढ़िया भाई। देखो क्वेश्चन का लेवल ऐसे समझ सकते हैं कि ये क्वेश्चन बढ़िया लेवल का है। वेयर हाउसिंग एक्ट कब आया था? तो दोस्त मैं आपको कुछ चीजें बताने वाला हूं, जैसे आपके सामने कुछ चीजें आएंगी। ये जैसे जो पेपर है, पहले आप एक एक करके क्वेश्चंस को देख लीजिए। आपने ये देखा, जैसे दूसरा दूसरा प्रश्न आपको दिखाते हैं हम, ठीक है, ये आएगा हमारे सामने दूसरा प्रश्न, ठीक है। अब देख लो, मैं आंसर आपको लगवा रहा हूं एक सेकेंड में, एक सेकेंड में जल्दी से आप देखिए। आंसर दे रहे हैं सारे बच्चे, बहुत अच्छे, सही है। पहले मैं एक एक करके आंसर शुरू करता हूं, आप सभी लोग आंसर देते जाइएगा। एक नंबर से शुरू करूंगा, ठीक है, एक नंबर से शुरू करूंगा, फिर इसके बाद दो और तीन सारे क्वेश्चंस आपके आंसर आते रहेंगे। पहला, कारपोरेशन कब आया था? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा इसका सी, ठीक है। दूसरा प्रश्न, कितने गोडाउन चल रहे हैं वर्तमान में, फंक्शनिंग में है, तो ऑपरेशन में पूछा था, इसका आंसर क्या होगा? वाह वाह वाह, आंसर हो जाएगा इसका क्या? आंसर हो जाएगा सी, 320। कितने? 320 वर्तमान में। चलिए अगला प्रश्न बताओ, टेट्राजोलियम सॉरी सीड की परीक्षण कौन सा है जो सीड वायबिलिटी यानी कि सीड बीज के वायबिलिटी को प्रदर्शित करता है? आंसर देंगे। कहीं नहीं गए मनीष, भैया अभी मैंने आपको ओरिजिनल पेपर दिखाया ना बिहार agriculture एग्जाम का, ठीक है। इससे पहले ये सब्जेक्टिव पेपर होता था, पहली बार ये ऑब्जेक्टिव होने जा रहा है, ठीक है। आंसर सभी का सही है। कह रहे सर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ए टेट्राजोलियम टेस्ट, ठीक है। चलो देखो दोस्तों, जो भी मैं आंसर करा रहा हूं ये सारे मैंने अपने हिसाब से निकाले हैं। पेपर में जो आंसर लगे हुए थे हमने उनको नहीं माना है, मतलब अरे जिस बच्चे ने किए हुए थे पेपर हमको मिला तो मैंने आपके लिए क्वेश्चन ही बनाया हुआ है, ठीक है। और हिंदी इंग्लिश ही मैंने ही किया हुआ है, ठीक है। आपने देखा था ना पेपर, वो आपका सिर्फ इंग्लिश में ही था। चलिए क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस साइक्रोमीटर द्वारा मापा जाता है? साइक्रोमीटर द्वारा मापा जाता है हवा का तापमान, सापेक्ष आर्द्रता, ओस बिंदु तापमान या सभी। आंसर देंगे, बहुत अच्छे वैभव पटेल, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे संदीप, मनीष, एग्री ग्रीन, अमित, आकांक्षा, बहुत बढ़िया आंसर दे रहे हैं। कह रहे हैं सर सभी, ठीक है। ये सारे के सारे अगर बात करते हैं, ठीक है, डी आंसर हो जाएगा, यानी कि दोस्त हवा का तापमान, सापेक्षिक आर्द्रता, ओस बिंदु तापमान, ये सारे के सारे किससे मापते हैं दोस्त? ये सारे के सारे हम लोग साइक्रोमीटर से मापते हैं, है ना। अच्छा क्वेश्चन, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन पूछा गया फलों में, अब देखो बहुत अच्छे से, ये फलों में पूछा गया था कि भाई पोस्ट हार्वेस्ट लॉस कितना होता है, कटाई के बाद लॉस कितना होता है। आंसर देंगे भाई, बहुत अच्छे, साढ़े चार से छह परसेंट, साढ़े छह से साढ़े आठ परसेंट, तीन से साढ़े नौ परसेंट, साढ़े सात से पंद्रह परसेंट। एक्चुअल में जब इन्होंने पेपर कराया तो इसका आंसर जो दिया वो आंसर इसका क्या दिया, पांचवें का आंसर दिया भाई कि साढ़े सात से पंद्रह मान लेते हैं, लेकिन वर्तमान में बीस से तीस प्रतिशत क्या है दोस्त, पोस्ट हार्वेस्ट लॉस होता है। कितना होता है? बीस से तीस परसेंट। यहां पर साढ़े सात से पंद्रह प्रतिशत आंसर दिया गया था, ठीक है, बहुत अच्छे। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, बताओ एफसीआई द्वारा गेहूं खरीद के लिए अधिकतम अनुमेय सीमा, नहीं बोलते कि भाई एक लिमिट बना के रखिए, उस लिमिट में निम्नलिखित में कौन सा सही है? कि बीज जो है आपका चौदह प्रतिशत नमी रखे, दूसरा पॉइंट सात पांच प्रतिशत बाहरी गंदगी यानी जिसे हम लोग फॉरेन मैटर बोलते हो वो हो, छह परसेंट सूखे और टूटे हुए अनाज यानी दोस्त हम लोग नहीं थोड़े बहुत स्लीप्स हो जाते हैं, और दोस्त हमारे कौन से ब्रोकन वो, या सभी के सभी हमारे अनुमेय सीमा ही है। आंसर दें। पटेल वर्मा जी, agriculture मस्ती, सुमन, जितेंद्र, आशीष, सुदीप, जूही, बहुत अच्छे। आंसर इसका क्या हो जाएगा? सभी दोस्त, ठीक है। कह रहे सर सभी देखते हुए तो दिमाग खुश हो जाता है, सभी बहुत अच्छे, सभी का जवाब सही है, ऑल ऑफ दीजिए, सारे के सारे क्या है इसके पैरामीटर्स हैं। अगला क्वेश्चन ये रहा, बताइए निम्नलिखित में से कौन सा खपरा बीटल है? खपरा बीटल का साइंटिफिक नेम पूछा गया था, एंटोमोलॉजी का क्वेश्चन है। जो बच्चे देख रहे हैं कृपया करके आपसे रिक्वेस्ट रहेगी, ठीक है, कि आप जो है क्या करें, <laughs> हमारे सेशन को लाइक कर देंगे, ठीक है। लाइक करना है आपको, कुछ नहीं करना आपको, सिर्फ और सिर्फ लाइक।
ठीक है कश्यप बहुत अच्छे, कन्हैया वैभव बहुत अच्छे। आंसर क्या हो जाएगा? कह रहे सर छोटे पर से पढ़ते आ रहे हैं क्या हम लोग, छोटे पर से पढ़ते आ रहे हैं, हमको आदत लगी हुई है कि हम आंसर अपना दूसरा रखते हैं, यहाँ पर आंसर लगाए नहीं है, <laughs> ठीक है, दूसरी स्लाइड में रखते हैं। आंसर हो जाएगा ट्राइकोडर्मा ग्रेनेरियम, ठीक है, आंसर ए हो जाएगा। बहुत अच्छे, सभी का जवाब सही है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन ये है, निम्नलिखित में से कौन सा दलहन का एक महत्वपूर्ण प्राथमिक कीट है, यानी प्राइमरी पूछा है और दलहन का पूछा है, जवाब देंगे। क्लोरोब्रूचस चाइनेंसिस, साइटोस्ट्रोगा सेरेनिल्ला, या फिर हमारा प्लोडोडिया इंटरपुक्टुल्ला, या फिर दोस्त सभी के सभी। आंसर दो। हाँ, इंग्लिश में क्वेश्चन बच्चा देख लो, लो ये लो सामने है। अगर इंग्लिश ना दिखे तो बच्चे कहते हैं इंग्लिश नहीं दिख रही, अगर हिंदी ना दिखे कि सर हिंदी में लेके नहीं आए आप। आंसर क्या हो जाएगा? बहुत अच्छे, लाइक कर दो बच्चा सुमन, शेयर कर दो, ठीक है बच्चा श्वेता, एड है आपको मिल जाएगा, उसमें एड है, आपने अभी तक मैनेज एग्जाम में जाके आप उसे सिलेक्ट कर लीजिए। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा हमारा क्या, क्लोरोब्रूचस चाइनेंसिस, ठीक है, ये जवाब हो जाएगा बच्चा। ये सारे के सारे क्या है हमारे उससे रिलेटेड नहीं, हमने दलहन का पूछा था, देखो पल्स क्रॉप का पूछा था, तो पल्स क्रॉप में कौन लगता है, बिल्कुल ठीक है, जिसे ढोरा नाम देते हो दोस्त, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, बताओ सब्जियों के कठोरपन, यानी दोस्त जब आपका सब्जियां क्या होती ज्यादा, आपने कभी कभी देखा होगा उनके अंदर आ जाती टफिंग, ठीक है, स्टफनिंग क्या होती है दोस्त, उनका हार्ड हो जाना, ये मुख्य कारण क्या है उसका ये पूछा है। उच्च तापमान, लंबे समय तक भंडारण, प्रकाश के संपर्क में रहने से होता है, या ज्यादा रिलेटिव ह्यूमिडिटी पर भंडारण करने से ऐसा होता है। आंसर देंगे, ठीक है, आंसर दो भाई, A B C D, A B C D. कह रहे सर हमें बहुत फेवरेट है क्या, कह रहे सर सभी, ठीक है, सभी जवाब एकदम से फेवरेट है सर जी, कर दीजिए, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा सभी, ठीक है, बहुत अच्छे। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, बताओ, पूछा यह है कि जब भी आप कभी कीटनाशक की मंजूरी के लिए जाते हैं तो भैया एक हमारा अधिनियम आया था, कीटनाशक अधिनियम 1968 में आया था। उन्होंने यह कहा कि भाई आप किसी भी संग्रहित अनाज यानी कि स्टोर ग्रेन में क्या करेंगे, जो कीट लगते हैं उनके नियंत्रण के लिए कौन से कीटनाशक को मंजूरी दी गई थी। स्टोरेज ग्रेन पेस्ट जो आपके हैं उनके लिए कौन से कीटनाशक को मंजूरी दी गई थी? इथाइलिन डाइक्लोराइड, कार्बा और कार्बन टेट्राक्लोराइड का तीन रेशियो एक, या फिर आपका मिथाइल ब्रोमाइड और क्लोरोपिक्रिन का दो परसेंट डब्ल्यू डब्ल्यू, ठीक है, या फिर आपका डेल्टा मेथ्रिन था ढाई परसेंट, या फिर दोस्त ऑल ऑफ the above. जल्दी से आंसर देंगे। बहुत अच्छे, सभी का जवाब आ गया, कह रहे सर सभी के सभी, बहुत अच्छे, <laughs> सही है। आंसर क्या हो जाएगा? All of these. चलो अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन ये लो, बताओ भंडारित अनाज बीजों के प्रबंधन में, यानी कि कौन, आप जब आप देखोगे स्टोर ग्रेन पेस्ट आपने देखे हैं तो निम्नलिखित में से कौन सा कीटनाशक आपको है रिकमेंड किया जाता, जिसकी सिफारिश की जाती है? आंसर दो।
आंसर दो। ये दोस्त लेवल है, आप देख लो, ये लेवल है क्वेश्चंस का। ग्यारह नंबर कह रहे सर हमने ना जब कभी सी देखा, सभी देखा तो हमारा मन हो जाता है करने का। सुमन, अमरेश, वैभव, जूही, बहुत अच्छे बच्चा। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा सभी, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? सभी हमारे हो जाएंगे, ठीक है। चलो आगे आ जाओ। अगला क्वेश्चन, गन्ने में टॉप सूट बोरर के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है? टॉप सूट बोरर, ठीक है, ठीक है, चलो भाई पढ़ो। यह स्कायरोफागा और हमारा जो स्कायरोफागा एक्सपर्टेलिस जो है उससे क्या है हमारा ये होता है, बताओ ऐसा कुछ है। दूसरा, भूरे रंग का काला यानी कि ब्लैक डेड हार्ट गठन सामान्य लक्षण है इसका। अच्छा, संक्रमण से बचने के लिए कार्बोफ्यूरान को आप यूज करते हो क्या? ठीक है, या फिर सारा का सारा सही है? आंसर सही है, ठीक है, आंसर सभी के सभी। आंसर क्वेश्चंस को आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, अगर आपको लगता है कि भाई आप बाद में इसे पढ़ सकते हो, कर सकते हो, तो आप स्क्रीनशॉट लेके भी आप क्या इसे कर सकते हैं। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हमारा हो जाएगा सभी, ठीक है। अगला क्वेश्चन, कौन सा अदरक की किस्म नहीं है? अब भाई अदरक से इतना अच्छा लेवल का क्वेश्चन, अभी यहां पर क्वेश्चन है 50 के बाद प्रश्न आपके सरल हैं, बहुत सरल रखे गए हैं। यहां पर लेवल थोड़ा सा हार्ड है, मैं मानता हूं, मैं खुद मानता हूं कि भाई यहां पर थोड़ा सा लेवल आपका हार्ड देखने को मिल रहा है, आगे नहीं मिलेगा, ठीक है। प्रश्न का उत्तर देंगे तो भाई पता है तुम्हें ये सारी की सारी हमारी किस्म है, लेकिन एम टी एम टी यू दस ग्यारह यानी दोस्त इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी। सी इसकी किस्म नहीं है, सी इसकी किस्म नहीं है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन ये है, बताओ, अरे यार तुम इधर आओ, बताओ हल्दी से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही ढंग से मेल नहीं खाता हल्दी को लेके? कि राइजोम आपका जो है 1.8 से 5.4 यानी 5.4 प्रतिशत होते हैं, ठीक है, उसमें कुरकुमिन होती है, और ढाई से 7.2 इसेंशियल ऑयल होते हैं किसमें? राइजोम में। दूसरा पूछा इसका टेम्परेचर 20 से 30 होता है, सीड रेट आपकी ढाई टन प्रति हेक्टेयर होती है, ये उसकी वैरायटी जो है मस्कवी, वरदान और किसान है। आंसर देंगे भाई इसका क्या आंसर हो सकता है। ऐसे क्वेश्चन आपके ये बहुत अच्छे लेवल के होते हैं और पीसीएस का पेपर है तो दोस्त आपको समझ लो ये आपको देखने को मिलेगा ही, बिहार लोक सेवा आयोग है बच्चा, ठीक है ना। बहुत अच्छे, सौम्या के आंसर एकदम सही आ रहे हैं, बिल्कुल सही आ रहे हैं भाई, ठीक है। जूही बहुत बढ़िया, ये बच्चा बिल्कुल सही आंसर दे रही है।
हाँ, जीएसपी मस्ती लाइफ, सी, सी नहीं होगा, पता है बच्चा इसकी वैरायटी मस्कवी वरदान किसान नहीं है, ठीक है, ये इसकी वैरायटी नहीं है। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा डी, ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा क्या? डी आंसर हो जाएगा, ठीक है। अरे ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन। ये क्वेश्चन बहुत बार आकाश सर ने अपनी क्लास में कराया भी है। क्वेश्चन बताओ, बताओ निम्नलिखित में से कौन सी मिर्च भारत में सबसे ज्यादा मजबूत है, यानी दोस्त बहुत ज्यादा क्या है, कड़वी, मजेदार। बताओ कौन सी वैरायटी है स्ट्रॉन्गेस्ट है इंडिया में? चपाटा, ज्वाल, पूसा ज्वाला, भूत जलोकिया, सबौर। आंसर दो जल्दी से, इसका आंसर सबका सही होना चाहिए। पागल नहीं हो जाएगा बच्चा ये पेपर। अब तुम खुद समझो, बिहार का agriculture एग्जाम पीसीएस का इस लेवल का रखता है, तो ये आपके लिए एक संदेश है कि अपनी तैयारी को बेहतर करना पड़ेगा। हाँ, सनी ने आंसर दिया डी, नहीं बच्चा डी नहीं होगा, नहीं। अंशिका कह रही है सर मुझसे नहीं बन रहा। अरे बन जाएंगे बच्चा, आप परेशान ना हो, ठीक है। अभी तो लेवल चेक करा रहे हैं, आंसर दे रहे हैं कुछ बच्चे, क्या भूत जलोकिया आकाश सर ने कराई है, मैंने खुद सेशन देखा है ये, ठीक है। भूत जलोकिया जो है दोस्त ये ना, ये भारत की सबसे बेहतरीन यानी दोस्त एकदम से बोलो कड़कदार किस्म है, ठीक है। विश्व में पूछी जाए तो पूसा ज्वाला आती है, ठीक है। अच्छा अगला क्वेश्चन बताओ, पूछा है 2022 में बिहार राज्य में किसे जीआई टैग मिला है? बिहार स्पेशल है, आंसर देंगे। जीआई टैग किसमें पूछा है? बिहार राज्य में जीआई टैग। तो तुम्हें बता दें ये चारों चीजें बिहार राज्य को क्या है, जीआई टैग दिला चुकी हैं, चारों चीजें, चाहे शाही लीची हो, करतनी धान हो, चाहे मिथिला मखाना हो, चाहे जरदालू आम हो, आपने पढ़ा होगा। पूछा है 2022 में किसे मिला है, ये बताओ आंसर। और दोस्तों 2023 का ये पेपर है, ठीक है, इसलिए ऐसा पेपर आपके सामने दिख रहा है। लगा ना मजेदार है ना? नहीं बच्चा, शाही लीची को पहले मिल चुका था, ठीक है, भागलपुर जलदालू आम को भी पहले मिल चुका था, करतनी धान को भी पहले मिल चुका था, मिथिला मखाना एकदम सही आंसर होगा 2022 में जिसे क्या है, जिसे जीआई टैग मिला है। ये है क्वेश्चन का लेवल मेरे लाल, का समझे हो तुम। देखो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन है ये, बताओ सही जोड़ा मेल खाता है, बीज दर आपसे पूछी गई है, जो सही नहीं है वो बतानी है आपको, बाकी चार सही है, आपको जो सही नहीं है वो बतानी है। जूट जिसको कैप्सुलैरिस बोलते हो, हमारी जो हमारे इधर वाली है, ठीक है, म्यांमार साइड वाली वही वाली है ये, ठीक है। बरसीम की 35 किलोग्राम, पर्ल मिलेट यानी दोस्त बाजरा की, ठीक है, 4 से 5 किलोग्राम, कोरिएंडर इरिगेटेड कंडीशन में पूछिए 10 किलो। आंसर दो भाई, आंसर दो, आंसर दो भाई।
बहुत बढ़िया, ठीक है। आंसर लगा रहे हैं बच्चे क्या? ए, ए हो जाएगा, सही जवाब है ए। जूट की दोस्त अगर कभी कैप्सुलैरिस की पूछी जाए तो 6 से 8 किलोग्राम कितनी होती है? 6 से 8, 12 किलोग्राम नहीं, गलत हो जाएगा आंसर। आंसर क्या हो गया? आंसर हो गया ए, ठीक है, ए आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन ये लो, ये क्वेश्चन आपको हो सकता है थोड़ी सी दिक्कत दे, मैं इसका आंसर बता दे रहा हूं, आप स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिएगा। ये क्वेश्चन हमारा 18 नंबर, ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा ए। क्या हो जाएगा? ए। केसी बराबर ईटी ऑफ क्रॉप बटे ई नॉट, जिसको हम लोग यहां पर एक्सपेरिमेंटल डाटा के नाम से रखते हैं। तो दोस्त इसका आंसर था क्या? ए। क्वेश्चन ये लो 19 नंबर क्वेश्चन ये है कि भाई आपसे पूछा गया है करस्पॉन्डिंग ईटी जो आपका इवेपोट्रांसपिरेशन है उसको आपको जोड़ना था। इसका भी आंसर मैं आपको बता देता हूं, ये थोड़ा लेवल हार्ड है, कॉलम वाले क्वेश्चन देखने को मिले। यहां पर इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा क्या? सी के आपका क्या है आंसर हो सकता है, क्या हो सकता है? सी। एक बार आप इसे चेक कर लीजिएगा, ठीक है। ये भी ऐसा ही क्वेश्चन था, ठीक है। इसका जो आंसर है, ठीक है, 20 नंबर, इसका आंसर जो है ए, क्या है? ए आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसको भी आप एक बार क्या ऐसे ही आप रख लीजिएगा। क्वेश्चन हम आपसे जो बेहतर वो कराएंगे। ये लो, I W upon CPE ratio बहुत बार पढ़ते हैं, क्वेश्चन एक से नहीं आया। का I W of CPE ratio क्या है आपको भाई करके दिखाओ, जोड़ के दिखाओ हमें, मतलब एक का नहीं पूछा दोस्त, आपको चारों चाहिए आने, तब आप कर पाओगे। आंसर दो। दीपेश अच्छा पेपर आएगा, डोंट वरी रहो। अरे टेंशन नहीं यार मेरे लाल, तुम्हें टेंशन नहीं लेना है, लेवल अपना समझना है। कट ऑफ इसकी बहुत कम जाती है, पहले मैं बता दूं थोड़ा सा आपको, ठीक है, कट ऑफ बहुत कम जाएगी। आंसर क्या हो जाएगा दोस्त इसका, अगर हम बात करते हैं इसकी तो दोस्त इसका आंसर क्या हो जाएगा, आंसर है इसका बी, ठीक है। ए का पहला दोस्त वीट के लिए 0.75 से 1 तक जाता है, ठीक है। दूसरा का बी का दूसरा यानी 0.6 शुगर केन के लिए है। ग्राउंड नट के लिए दोस्त क्या है हमारी 1 है, और दोस्त पोटैटो के लिए 1.2 से 1.25, ठीक है। I W upon C P ratio, answer इसका क्या हो जाएगा, 21 का आंसर, 21 का आंसर हो जाएगा बी, ठीक है। सॉरी आपने गलत हमने बता दिया, एक का एक, दो का तीन, तीन का दो और चार का ये, ठीक है। शुगर कैन के लिए एक होता है, ऐसे आपको याद रखना था। चलिए क्वेश्चन रहा ये आपके सामने, सीधे सीधे पूछ लिया फार्मूला, बताओ कि फिजिकल वाटर यूज इफिशियंसी क्या होती है, आंसर दो भाई। नीलकमल टेंशन नहीं लेना है, यहां लेवल यही रखने वाले हैं भाई, आपका यही लेवल आपको जो है एग्रोनॉमी का मिलेगा हमारे यहां पे, ठीक है। आंसर दो, अगर पूछा जाए physiological use efficiency refers to, answer दो भाई। आंसर क्या हो जाएगा, 22 नंबर, 22 नंबर आंसर बी, ठीक है। ड्राई मैटर बटे ट्रांसपिरेशन लॉस, ये जो है दोस्त क्या है, बताता है क्या आपका फिजियोलॉजिकल वाटर यूज इफिशियंसी को, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा बी, शुष्क पदार्थ बटे बाष्पोत्सर्जन हानि। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन ये रहा, क्वेश्चन ये था कि बताओ ड्रेनेज कोफिशिएंट क्या होता है। ये हमने भी क्वेश्चन आपको चार बजे मंथन में कराया है। ड्रेनेज कोफिशिएंट, आंसर दो भाई, ड्रेनेज कोफिशिएंट क्या होता है। तो दोस्त हम बता दें, सीधे सीधे समझो, 24 घंटे में, 24 घंटे में जो दोस्त पानी की निकासी हुई है, ठीक है, दिए गए क्षेत्र में पानी की गहराई 24 घंटे में निकाली जाती है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ड्रेनेज कोफिशिएंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ड्रेनेज कोफिशिएंट। आंसर इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा ए, ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। प्रश्न देखते हैं अगला, ये लो बताओ, spur, which of the type of spur induce the siltation, siltation at both upstream and downstream side. Siltation, बिल्कुल आशीष, सारी चीजें इजी करने के लिए तो आपके लिए हम यहां खड़े हैं। ये कोई पेपर हमने नहीं बनाया है, ये पेपर आपका ऑलरेडी है, ठीक है। बताओ तो तुम्हें ओरिजिनल पेपर शेयर कर दें, टेंशन ना लो लेकिन, ठीक है। यहां पर आंसर क्या हो जाएगा दोस्त, इसका आंसर हो जाएगा 24, 24 का आंसर हो जाएगा क्या दोस्त बताओ, दोनों रिफ्लेक्टिंग टाइप और अट्रैक्टिंग टाइप, यानी दोनों ए और बी बोथ इसका आंसर था, ठीक है। बेंच ट्रेसिंग सुटेबल फॉर, जल्दी से आंसर दो भाई, ये तो सरल क्वेश्चन है। बेंच ट्रेसिंग, बेंच ट्रेसिंग, जल्दी से आंसर दो। बेंच ट्रेसिंग, तुम लोग लाइक वाइक तो करोगे नहीं, <laughs> हमें ही करना पड़ेगा, कह रहे सर आप ही लाइक कर लीजिए, ठीक है, क्या करें हम। आंसर क्या हो जाएगा, सही जवाब बेंच ट्रेसिंग। कई बार पढ़ा ना, 16 से 33, 16 से 33, बेंच ट्रेसिंग 16 से 33। दोस्त 33 से कम ना, 33 से कम लगा सकते हैं ना, आंसर डी लगा दो। क्या लगा दो, D will be the right answer, ठीक है। चलो अगले प्रश्न पर आते हैं। ये लो, कभी तुमने वाटर सेट को देखा हो तो इस तरीके से लिखा जाता है बी सी थ्री बी। अगर हम ये कहें कि इसमें ये जो स्मॉल बी है ये क्या दिखाता है, तो स्मॉल बी ये क्या प्रदर्शित करता है, आंसर दो। यानी दोस्त वाटर सेट से अच्छे खासे क्वेश्चन थे यहाँ पे। ये स्मॉल बी क्या बताता है, ठीक है बताओ, ठीक है बिल्कुल इसे बताता है दोस्त, ये स्मॉल ही बताता है सब कैचमेंट एरिया। क्या बताता है, सब कैचमेंट एरिया बताता है कि तीसरे वाटर सेट का ये सब कैचमेंट एरिया है। क्या है ये, सब कैचमेंट एरिया है। आंसर इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा ए, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा दोस्त, ये हमारा 26 नंबर, इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन है वाटर शेड विकास दल कब जो है दोस्त, जो वाटर शेड विकास दल है इसका गठन किसके द्वारा किया जाता है। वाटर शेड का जो हमारा डेवलपमेंट टीम है वो जो है डबल कंस्टिट्यूएट बाय कौन बनाता है, आंसर दो।
सत्ताईस नंबर, ठीक है। तो दोस्त जिले में जो हमारा जलागम समिति होती है वो बनाती है, यानी इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए इसका जवाब होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन ये है, निम्नलिखित में से कौन सा एक परिजीवी है? आंसर दो जल्दी से, कौन सा एक परिजीवी? दोस्त क्वेश्चन नंबर 40 के बाद तुम्हें बहुत सरल लगेंगे, सच बता रहे हैं, गारंटीड। थोड़ा सा रुक जाइए, परेशान ना हो। ओरोबैंकी स्पीसीज, कुस्कुटा स्पीसीज, स्ट्राइगा या फिर सभी। सही है, सभी सभी सभी। अभी तुम्हारे लिए हम पांच मॉडल सेट लेके आ रहे हैं, पांच मॉडल सेट लेके आ रहे हैं जो दोस्त आपके एग्जाम के एग्जैक्ट लेवल को हम अभी से मैच कराना स्टार्ट कर देंगे। एक बजे जो क्लास होती है वो तो होती है, ठीक है, ये मैच कराने के लिए दोस्त लेवल, ठीक है। चलो सभी आंसर हो जाएगा दोस्त इसका, ठीक है। उसका आंसर क्या था मैं एक बार बता दूं, इसका आंसर दोस्त ये था, ठीक है, सभी, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन बताओ, कह रहे कीटनाशकों में तरल सूत्रीकरण नहीं माना जाता है, हम बोल सकते हैं कौन सा इसमें से लिक्विड फॉर्मुलेशन जो दोस्त है नॉट कंसीडर, उसे हम लोग नहीं करते हैं। क्या लिक्विड जो है दोस्त हम लोग कंसीडर नहीं करते हैं? बताओ, घुलनशील पाउडर को, ठीक है, लिक्विड फॉर्मुलेशन बोला है दोस्त, ठीक है, जल में घुलनशील, घुलनशील पाउडर या फिर आपका पाउडर, जलीय सस्पेंशन या फिर दोस्त इमल्सीफाइबल। इसमें बच्चे को दिमाग में आएगा सर जी या तो वेटेबल पाउडर होगा, ठीक है, या तो हमें मालूम इमल्सीफाइबल होगा, क्योंकि इमल्सीफाइड का मतलब सीधी बात होती है फैट एक तरीके से, या फिर हमारा ऑयल जहां पर हमारा घुलन होता है वहां पर दोस्त, लेकिन है तो लिक्विड ना, तो ये आंसर नहीं है दोस्त। इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी जवाब इसका सही है, जलीय सस्पेंशन, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, आंसर दो। कह रहे हैं जल्दी से बताओ किसको आप मेज क्रॉप में यूज कर सकते हैं वीडीसाइड की तरह, किसको आप मक्का की फसल में, ठीक है, खरपतवार नाशी के रूप में आप किसे यूज कर सकते हैं, एट्राजीन या फिर हमारा टेमथ्रोटियोन या फिर दोस्त हमारा टोप्रामेजोन या फिर दोस्त सभी के सभी। आंसर दो, आंसर आंसर। अरे नहीं, डरना नहीं है यार, डरना नहीं है, आपको तैयारी करनी है। देखो पहले मैं बताऊं, जब भी आपका एसटीए का पेपर आया था ना यूपी का, बड़ा कठिन था, कठिन था, मानते हो? कट ऑफ दोस्त कैसी गई फिर, कट ऑफ कैसी गई? कट ऑफ तो सरल जाएगी ना फिर। बिहार के पेपर आपको इसलिए दिखा रहे हैं कि इसमें बिहार स्पेशल agriculture आपको कौन कराने वाला है भाई, बिहार की agriculture. कह रहे सर बिहार की agriculture, अभी तुम पेपर में रुको, भी तुम्हें दिखाते हैं बिहार की agriculture, ठीक है। आंसर इसका क्या हो जाएगा, इसका आंसर है सभी, ठीक है, सभी आंसर हो जाएगा। चलिए आगे आते हैं, ये लो टसर, टसार जो हमारी है रेशम कीट, उसके लिए कौन सा उपयुक्त जो है हमारा दोस्त होस्ट प्लांट है, ये बताओ। होस्ट प्लांट कौन सा होगा हमारा टसार के लिए, बताओ होस्ट प्लांट कौन सा होगा टसार के लिए? Terminalia arjuna, Terminalia tomentosa, Shorea robusta या फिर सभी के सभी। ये क्वेश्चन कराया हुआ है, अगर ये गलत किया ना पक्का पकड़ के मारूंगा, ठीक है। करे सर पकड़ तो पाए तब तो मारेंगे।
ठीक है, बढ़िया, बिल्कुल आ, बिल्कुल परेशान नहीं हो गुड्डू भाई, बिल्कुल आप परेशान नहीं हो, जब तक हम यहाँ आए आपको बिल्कुल परेशानी नहीं होने देंगे। बहुत अच्छे आंसर दे रहे हैं सर जी सारे के सारे, बिल्कुल हमने बताया था ना दोस्त, एक प्राइमरी ऑब्जेक्ट, एक प्राइमरी होस्ट और एक सेकेंडरी होस्ट, जिसमें टर्मिनेलिया टर्मेंटोसा, टर्मिनेलिया टोमेंटोसा और अर्जुना दोनों हो जाते थे, सोरिया रोबस्टा और जीजी फर्स्ट होते थे, वो क्या थे, सेकेंडरी होस्ट थे। आंसर क्या हो जाएगा, डी आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन, सब सरल है, आप बिल्कुल परेशान नहीं होना। बताओ कौन सा पेड़ है जो औद्योगिक लकड़ी, यानी दोस्त आपकी कैसी इंडस्ट्रियल लकड़ी भी देगी, ऑयल भी देगी, सजावटी भी है, बताओ जल्दी से आंसर दो। हाँ आंसर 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 भाई, गलत नहीं करना भाई, बत्तीस नंबर। अब सरल क्वेश्चन है आपके एकदम से, ठीक है, सही है यार, लकड़ी आई ना, लकड़ी भी आई, ऑयल भी है, ठीक है, औद्योगिक, आप पहले देखो दोस्त इंडस्ट्रियल लकड़ी है, ठीक है, मेडिसिनली भी वो इंपॉर्टेंट है। हाँ आंसर क्या लगा दोगे, आंसर क्या हो जाएगा दोस्त, आंसर हो जाएगा पॉपुलस, ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा, बी भी हो सकता है, सेंटेलम। देखो दोस्त ये ना हमारी ये लकड़ी तो औद्योगिक मान, देखो ऐसे समझते हैं, यहां पर ऑयल तो निकालते, कह रहे सर सबसे ऑयल तो सबसे निकालते हैं, लेकिन हमने जो पूछा ना दोस्त इसके अलावा इंडस्ट्रियल भी है, ऑर्नामेंटल है, ऑर्नामेंटल में दोस्त हमारी नहीं आती, आप ऑर्नामेंटल तरह सेंटेलम एल्बम को यूज तो नहीं करते, लेकिन आप पॉपुलस को तो ऑर्नामेंटल भी यूज कर लेते हैं। दोस्त आंसर क्या हो जाता है इसका, बी हो जाता, लेकिन अभी हम एकदम इसकी पुष्टि नहीं करते क्योंकि हो सकता है इसका आंसर जो है सी भी लगा हो, ठीक है, इसको हम थोड़ा सा डाउट में रखते हैं ये क्वेश्चन, लेकिन आप कंफर्म कर लोगे। किसे कहते हैं स्वर्ग का पेड़, आंसर दो। ट्री ऑफ हेवन किसे बोलते हैं? हाँ एलियंथस, ठीक है भाई एलियंथस मान लिया। आंसर क्या लगा देंगे, कह रहे सर आंसर सी लगा दीजिए, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन ये लो, देखो दोस्त ये क्वेश्चन इंग्लिश में लिखा है, आप पढ़ लो, बहुत अच्छी बात है, हम आपको हिंदी में दिखाते हैं इसका क्वेश्चन, ठीक है। क्वेश्चन ये था, आप खुद ही आंसर लगा दोगे। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है, किसको लेके, मेरा गौरव मेरा गांव मेरा गौरव, ठीक है। क्वेश्चन था, बताओ, कह रहे ये योजना 2017 में शुरू हुई थी, हमने कहा हाँ हुई थी। तुमने कहा कि बताओ वैज्ञानिकों को गांव का चयन करने, किसानों की कृषि जानकारी प्रदान करने की एक परिकल्पना बनाई गई थी, हमने कहा ऐसा ही कुछ था, इसीलिए तो मेरा गांव मेरा गौरव रखा गया। इसमें मुख्य उद्देश्य था प्रयोगशाला से भूमि प्रक्रियाओं को तेजी लाना और किसानों के साथ वैज्ञानिकों का सीधा इंटरफेस, यानी दोस्त सीधे मेल मिलाप करा देना। कह रहे सर ये भी था। केवीके और जो हमारे ए हमारे जो एटीएमए था, एटीएमए की मदद पे काम करना, बिल्कुल दोस्त ये सारे के सारे इसी के काम, लेकिन हमने पूछा इसमें से कौन सा काम नहीं था, तो दोस्त आपको आंसर क्या लगाना था पता है? आंसर दोस्त आपका है क्या कि ये जो हमारी योजना शुरू हुई थी ये 2017 में नहीं थी। कब थी ये दोस्त? ये हमारी 2017 में नहीं थी, ठीक है।
आंसर क्या हो जाएगा इसका? आंसर हो जाएगा ए। क्या हो जाएगा? ए। ठीक है, अगला क्वेश्चन ये रहा, बताओ पूछा है, ये तो दोस्त बहुत सरल क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर दे दो। इसका आंसर तो सभी लोग दे सकते हैं ना। National Institute of Agriculture Extension Management situated कहां पर है? अगर बात करें तो राष्ट्रीय कृषि विस्तार प्रबंधन संस्थान कहां पर है? बिल्कुल 2015 में। बहुत अच्छे बच्चा, बीओ के लिए बच्चा सुटेबल नहीं है, आप पेपर देख लो, आप खुद बताओगे मनीष कि आपको ज्यादा चाहिए कि नहीं। बिल्कुल गुड्डू परेशान नहीं हो, आप हमें कहीं पर भी फॉलो कर लीजिए, हम आपको सारी चीजें सारे गाइडेंस देने वाले हैं, परेशान मत होइए, ठीक है। हाँ पटेल सही कह रहे हैं यार, थोड़ा सा आप जो है पढ़ाई पे ध्यान दो, थोड़ा सा क्वेश्चंस कर लो, फिर हम आपको सारी चीजें बताते हैं। इसका आंसर क्या हो जाएगा? 35 बिल्कुल सही है। आंसर क्या हो जाएगा दोस्त? आंसर हो जाएगा बी, हैदराबाद। क्या है हमारा? हैदराबाद आंसर हो जाएगा, ठीक है। सारे बच्चों के आंसर आ गए हैं। अब देखना दोस्त, बहुत सरल क्वेश्चन आपको मिलेंगे। ये क्वेश्चन था कौन सा जोड़ा सही मेल नहीं खा रहा है। नीलोखेरी प्रोजेक्ट अल्बर्ट मेयर का है, शांति निकेतन जो है दोस्त आर रविन्द्रनाथ टैगोर के साथ में जो हमारा लियोनार्ड जी ने बनाया था वो है, इटावा जो है स्पेंसर हेच के द्वारा है, गुड़गांव प्रोजेक्ट स्पेंसर हेच के द्वारा महात्मा गांधी के सहयोग से चलाया गया था। कौन सा आपका मेल सही सही खाता है, बताओ आंसर, आंसर दो जल्दी से। सही है, आंसर क्या हो जाएगा? आंसर बी। बहुत अच्छे, देखो साफ साफ लिखा था बच्चा, शांति निकेतन रविन्द्रनाथ टैगोर जी के द्वारा चलाया गया था, हमें बहुत बार पता है, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है, बहुत अच्छे। आंसर क्या हो जाएगा? बी जवाब होगा। बहुत अच्छे, सभी का जवाब सही है। देखिए दोस्त, अब ये देखो क्वेश्चन बहुत अच्छा, साइबर एक्सटेंशन। अगर तुमसे कहें साइबर कैफे जानते हो ना, फिर तो बहुत अच्छे समझ जाओगे। साइबर एक्सटेंशन का किसान को किस प्रकार से एक्सटेंशन मिलता है, किसान को क्या फायदा मिलने वाला है, बताओ। कृषि विस्तार, अपराध में विस्तार, बीमा विस्तार या सभी? <laughs> आंसर दो भाई। सैंतीस। अगर हम बात करें, बिल्कुल देखो एक तरीके से है तो सारा, लेकिन अगर बात करो कि हमने एक्सटेंशन से मेन अगर बात करो agriculture को फायदा तो कृषि विस्तार को ज्यादा मिलेगा, बिल्कुल सही कह रहे हो, ये ज्यादा मिलेगा, ठीक है। बाकी हुआ तो सब में विस्तार है साइबर से, ठीक है। तो आंसर यहां पर हम क्या मान सकते हैं, ए मान सकते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन है भारत में जो एक्सटेंशन के दोस्त क्या है, जनक है वो कौन है? अरे फादर ऑफ एक्सटेंशन पूछा, जल्दी से आंसर दो, भारत में पूछा है, आंसर दो जल्दी से, जल्दी से आंसर दो। आंसर बहुत अच्छे, क्या हो जाएंगे? के एन सिंह जी। कौन हो जाएंगे? के एन सिंह जी। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन ये बताओ, अगर हम बात करते हैं कि कौन सी कंडीशन है जहां पर सबसे मैक्सिमम प्रॉफिट होता है, मैक्सिमम प्रॉफिट होता है, बताओ आंसर क्या होगा? एमपी एपी के बराबर होता है, एमपी एमसी के बराबर, एमआर एमसी के बराबर होता है, MP is greater than AP होता है, या फिर दोस्त आपका एमसी जो है ग्रेटर होता है एमआर से। आंसर दो। उनतालीस नंबर क्वेश्चन, बहुत अच्छे, क्या आंसर हो जाएगा? एमपी इज ग्रेटर देन, क्या हो जाएगा? एमपी इज ग्रेटर देन, यानी सी जवाब एकदम से सही होगा। ठीक है, सी जवाब यहां पर क्या होगा? सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन जल्दी से बताओ, ग्रामीण क्षेत्रों में किसानों के लिए, ग्रामीण क्षेत्रों में किसानों के धन उधार के लिए महत्वपूर्ण स्रोत क्या है, बताइए। अगर हम बात करें ग्रामीण तो वहां पर क्या है? रूरल एरियाज में रूरल बैंक है, मनी लेंडर है, नेशनलाइज्ड बैंक या कोऑपरेटिव एजेंसीज। भाई अगर ग्रामीण क्षेत्रों की बात करो ना तो दोस्त आज भी कौन है? कह रहे सर जी यहां तो आंसर क्या लगाना पड़ेगा, कह रहे स्थानीय साहूकार जिन्हें हम लोग क्या बोलते हैं, मनी लेंडर्स बोलते हैं, वही क्या है, हाई ब्याज पे देते हैं। स्थानीय के लिए तो हमारा महत्वपूर्ण सोर्स आज भी क्या है, यही बना हुआ है। लेकिन जबकि दोस्त सरकार बहुत तरीके से क्या चाहती है, ग्रामीण जो है बैंकों को खोला जाए, वहां तक पहुंचाया जाए, लेकिन दोस्त क्या है, वही बात है <laughs> उसके लिए उन्हें कुछ रखना पड़ेगा। आंसर क्या हो जाएगा? अगला क्वेश्चन, भारत में जनजातियों के विकास के लिए कौन सी सहकारी संस्था स्थापित की गई है? जल्दी से जवाब देंगे। जनजातियों के विकास के लिए ट्राइफेड, अपेडा, नाबार्ड या फिर मल्टीपर्पज सोसाइटीज। तो साफ साफ अपने वर्ड से ही समझ में आ रहा है। हाँ, ट्राइब्स के लिए कोई अगर कोई चीज बनी होगी, ट्राइब्स तो बोलते हैं ना जनजातियों को। अब दोस्त जल्दी से आंसर दो। यहां पर आपको इंग्लिश अगर नहीं आती ना तो दोस्त हो सकता है आप गलत भी कर लो, लेकिन ऐसे नहीं कर सकते, ठीक है ना। 23 का agriculture एग्जाम आपका है बिहार का ही। दोस्त आंसर दो जल्दी से। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा आपका क्या, ए। ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा? ए आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन सामने लिखा ना दोस्त ट्राइफेड, ठीक है ना। चलो अगला क्वेश्चन ये रहा, बताओ। अगर हम बात करते हैं सीफेट यानी कि Central Institute of Post Harvest Engineering and Technology, ये कहां पर है? आंसर दो। सीफेट कहां पर है? आंसर दो। Central Institute of Post Harvest Engineering. देखो भाई मैं तुम्हें बहुत अच्छे से बता दूं, आपको इसका लेवल अगर कठिन लग रहा है तो भी मैं बता दूं ये ओरिजिनल है, आपको सामने देखने की जरूरत नहीं। मैं आपके सामने, कुछ बच्चे कहेंगे सर इसका लेवल बहुत ज्यादा है, ये बहुत कम है, तो बहुत सारे बच्चे भी कमेंट करेंगे इसमें। मैं कह रहा हूं आपसे, अगर आपको ज्यादा लग रहा है ना तो आप अपनी पढ़ाई को छोड़ दो, ठीक है। अगर आपको लग रहा है कि आपको लेवल ये ज्यादा है, आपको ज्यादा पढ़ना पड़ेगा, तो आप मेरे साथ हो, तो मैं आपकी हेल्प करूंगा, ठीक है। बहुत सारे बच्चों को लगेगा सर जी ये तो पेपर आपने, मैं आपको पेपर ओरिजिनल पहले दिखाया हूं कि बिहार का agriculture एग्जाम का ये पेपर है। अभी मेरे सामने बिहार के और भी प्रश्न आएंगे, आप खुद करेंगे। जिन बच्चों को ये लगता है भाई कि ये पेपर आप जो है सर फेक लेके आए हो, झूठा है, तो दोस्त हम आपको अभी दिखाए ना, सामने पेपर स्लाइड किया आपके सामने, सबसे पहले वीडियो के शुरू करने से पहले मैंने दिखा दिया, पेपर आपके सामने है, ठीक है। मैं आपके सामने ऑब्जेक्टिव भी लेके आऊंगा, सब्जेक्टिव जो पेपर हुए थे वो भी आपके सामने प्रदर्शित करूंगा। एसएडीओ का भी पेपर मेरे पास में है, हम एसएडीओ का पेपर भी आपके सामने डिस्कस करेंगे। जो भी आपका हुआ है सामने आपके है। मैं झूठ बोलना नहीं चाहता कि भाई मैं बता दूं भाई आपका पेपर का लेवल इतना आएगा, आप इतनी इतनी चीजें पढ़ लो। दोस्त आपको लेवल से पेपर, अच्छा पीसीएस की जॉब है यार, अब तुम खुद समझो, जो आदमी पीएससी की जॉब कर रहा हो, पीसीएस जॉब, अब यार उसको कैसा लेवल चाहिए, हल्का तो नहीं आएगा, गारंटीड है भाई। तो, तो अगर आपको लगता है तो हमें कोई दिक्कत नहीं, लेकिन मैं तो अपने हिसाब से सारी चीजें आपके सामने ही बताया कि दोस्त ओरिजिनल पेपर आपके सामने जो लेवल आया मैंने ओरिजिनलिटी के साथ रखा है। मैंने इसको खुद हिंदी में कन्वर्ट किया, मेरे पास हिंदी पेपर नहीं था, मैं कल रात से कर रहा हूं इसे, पूरा पेपर आपके लिए मैंने ही प्रिपेयर किया है, सिर्फ आपके सामने रखने के लिए कि लेवल आप समझ लो। लेवल समझोगे तो आप तैयारी अच्छी कर पाओगे। आपको झूठे में या अंधेरे में रख के मेरा कोई मतलब नहीं दोस्त, ना इसको ये इसका ये मतलब है। पेपर आएगा आप खुद देखोगे भाई ये पेपर आया। हरियाणा एडीओ का पेपर था, पीसीएस की जॉब थी, बढ़िया लेवल का पेपर आया, लोगों ने बहुत अच्छे अच्छे कराए थे, बढ़िया लेवल पेपर आया, बाद में दोस्त क्या बैठ गया कि अरे हमसे हो ही नहीं पाया। तो दोस्त हो कैसे पाएगा, लेवल तो आया था। पंजाब का आया एडीओ, पेपर लेवल का आया था। पीसीएस की जॉब है दोस्त, पेपर लेवल का आएगा, बहुत अच्छे से समझ लो, बहुत खुले शब्दों में, कोई कुछ भी कहे आप मत मानो, मैं कह रहा हूं दोस्त ओरिजिनलिटी को सामने देखो आप, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर बयालीस, आंसर इसका क्या हो जाएगा दोस्त, सी, यानी कि हमारा लुधियाना, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन ये रहा, वो propose the germ plasm theory. Germ plasm theory किसने दी थी, बीजमैन ने, डार्विन ने, मेंडल ने, या फिर दोस्त हमारे ह्यूगो डिब्रीज ने? जल्दी से आंसर दो, किसने दी थी बी जर्म प्लाज्म थ्योरी, किसने दी थी? आंसर दो, ए बी सी डी। ये भाई ओरिजिनल है, अगर कोई को विश्वास नहीं है तो दोस्त एक काम करो, आप जाना, मैं आपको आप, मतलब आप मेरे कहीं अगर और ऐड हैं तो मैं आपको सेंड कर दूंगा पेपर, आप खुद ही देख लो। पेपर हमारे पास सिर्फ इंग्लिश में है, ठीक है, आप खुद ही देख लेना। बहुत अच्छे, आंसर क्या हो जाएगा, कह रहे सर बीजमैन, ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा, Weismann, A will be the right answer. अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन ये था जीनोटाइप और फिनोटाइप जो टर्म है वो किसने दिए थे, जीनोटाइप फिनोटाइप। ये देखो दोस्त क्वेश्चन मैंने बोला था 40 के बाद आपको सरल मिलेंगे, अब मैं गारंटी देता हूं दोस्त आगे के आपको 40 प्रश्न बिल्कुल हार्ड लेवल के थे, हम मानते हैं, ठीक है, उसमें से 2 4 5 छोड़ के 35 क्वेश्चन। अभी यहां पर आपके 60 क्वेश्चन आ रहे हैं, ये आपके मॉडरेट लेवल के हैं, ये मॉडरेट है, सिंपल कुछ नहीं है, सामने है आपके। आंसर क्या हो जाएगा, सही है, आंसर एकदम सही है, ठीक है, बहुत अच्छे।
44 आंसर क्या हो जाएगा? जॉनसन, ठीक है, डब्ल्यू एल जॉनसन, जॉनसन साहब ने ये दिए थे, बिल्कुल सही जवाब है, आंसर हो जाएगा सी, ठीक है, C will be the right answer. अगला क्वेश्चन ये रहा, बताओ, पूछा है दोस्त, इसके बस सीधे सीधे हम इंग्लिश में इसलिए इसको हिंदी में नहीं कन्वर्ट कर पाए क्योंकि दोस्त इसमें एक पेपर में एक तरफ रखते दूसरी तरफ ले जाना पड़ता। आपको G two G one S G two M का फेज पूछा था, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं आपको आंसर बता देता हूं, आप इसको आराम से टेली कर लीजिएगा। इसका आंसर जो है बी हो जाएगा, क्या हो जाएगा? बी। ए का दूसरा, ए का दूसरा, ठीक है, बी का पहला, ठीक है, जी टू यानी दोस्त ये आपका जो सी है, ठीक है, उसका हो जाएगा तीसरा, ठीक है, और जो आपका डी है उसका हो जाएगा क्या दोस्त, हमने आंसर इसका रखा है बी, ठीक है ना, डी का, सी का तीसरा और डी का चौथा, शायद ये रहेगा। एक बार आप टेली कर लीजिएगा, इसका एकदम एग्जैक्ट अभी मैंने चेक नहीं किया है, ये आप पेपर क्वेश्चन आप खुद ही कर लीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन ये लो, संतान उसके माता पिता का के बीच एक क्रॉस किस रूप में जाना जाता है, ठीक है, यानी क्या cross offspring and its parent, अगर उसके ऑफस्प्रिंग का यानी दोस्त उसकी ऑफस्प्रिंग का पेरेंट से क्या करा दिया जाता है, क्रॉस करा दिया जाता है, तो उसको क्या बोलते हैं? Mono hybrid, di hybrid, back cross या फिर आपका पारस्परिक जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, रेसिप्रोकल। आंसर दो जल्दी से, ये आप कर लोगे, बहुत सरल है, बहुत सरल है भाई, आंसर करो इसका। 46 सही है, आंसर क्या हो जाएगा? कह रहे सर बैक क्रॉस होगा, यही तो होता है बैक क्रॉस, ठीक है, इसे बैक क्रॉस बोलते हैं जब ऑफस्प्रिंग का किसके साथ, पेरेंट के साथ क्रॉस करा दिया जाता है, ठीक है। क्वेश्चन ये लो, बताओ, पूछा है ट्राइसोमिक, ट्राइसोमिक बोला है, ट्राइसोमिक में क्या होता है? ट्राइसोमिक में टू एन माइनस दो, टू एन प्लस दो, या फिर टू एन माइनस वन, या फिर दोस्त क्या है टू एन प्लस वन। आंसर दो, आंसर दो जल्दी से। हाँ बहुत अच्छे आकांक्षा, बहुत अच्छे बच्चा, शिवानी पटेल वर्मा जी बहुत अच्छे, आशीष बहुत अच्छे, श्रेया, आप, वैभव, नील, चिरंजीत जी, सुमन कुमार रे जी, कन्हैया जी, शिवानी जी बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, अमरीश बहुत अच्छा। आंसर क्या हो जाएगा? कह रहे सर ट्राइसोमिक हो, ये टू एन प्लस वन लगा देंगे, सही है आंसर, ठीक है। ट्राइसोमिक का मतलब टू एन प्लस वन, तीसरा हो गया, आंसर जुड़ गया। चलो अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन थोड़ा सा क्या आपका इससे रिलेटेड था, वीजी वीपी वीई के, तो दोस्त इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं आपको इसका आंसर बता दे रहा हूं, शायद इसका आंसर जो दोस्त है ए होना चाहिए, ठीक है, ए होना चाहिए। चलिए क्वेश्चन ये लो, बताओ, बहुत सरल पूछा है क्वेश्चन ये कि आपका फसल उत्पादन में सटीक पोषक तत्व, यानी दोस्त हम लोग बोलते हैं ना precision, precision nutrient management crop production में क्या होगा बताओ। ग्रीन सीकर यानी दोस्त हमारा अगर है, या फिर न्यूट्रिएंट एक्सपर्ट के द्वारा, या फिर हम लोग एरियल इमेजनरी साइट मैप करते हैं, या फिर सारे के सारे आप जो देख रहे हो, ये हमारा एक बढ़िया से आप क्या प्रिसीजन यानी सटीक पोषक तत्व प्रबंधन कर सकते हो। ये इंटीग्रेटेड जो आपका न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट है उससे क्वेश्चन ये आया हुआ है।
और यहां पर आंसर आपको पहले से पता है, कह रहे सर सारे के सारे, आप अगर चाहो तो एरियल इमेजनरी वेबसाइट से कर सकते हो, न्यूट्रिएंट एक्सपर्ट के द्वारा भी, ग्रीन सीकर, ये सबको लगा के कर सकते हो। आंसर इसका क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, ठीक है, D will be the right answer. Question ये लो, बताओ, ये तो बहुत अच्छे से पढ़ा, इष्टतम पौधों की वृद्धि के लिए कितने आवश्यक तत्वों की आवश्यकता होती? कुछ नहीं दोस्त, हमसे इसेंशियल न्यूट्रिएंट पूछ लिया है, इसेंशियल न्यूट्रिएंट पूछ लिया है, जल्दी से आंसर दो, पेट क्वेश्चन है, इसेंशियल न्यूट्रिएंट पूछ लिया है, आंसर दो, सोलह, सत्रह, अठारह या उन्नीस। हमसे हाँ रिक्वायर्ड पूछा है, अगर ये पूछ लेता जब खोजे गए थे तो आंसर अलग होता, यहां पर आंसर क्या हो जाएगा, कह रहे सर यहां आंसर सत्रह लगा देंगे, ठीक है लगा दो भाई, आंसर क्या हो गया आपका, सी हो गया, सभी का जवाब सही है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन ये है, इफ्को द्वारा प्रस्तावित नैनो यूरिया डालने की दर क्या है? नैनो यूरिया अगर आप डालते हो, ठीक है, तो बताओ what is the application rate of nano urea proposed by IFFCO. IFFCO ने जो बताया है दो M L per litre of water, या फिर उन्होंने कहा है कि तीन M L per litre of water, चार M L per litre of water, या फिर पांच M L per litre of water. एकदम इतना बढ़िया क्वेश्चन दोस्त नैनो यूरिया के बारे में, देख रहे हो ना दोस्त, बताओ आंसर कौन सा हो जाएगा, A B C D. Fifty one. जब ये नैनो यूरिया आई थी तो साफ साफ रिकमेंडेशन भी आई थी इफ्को की कि भाई जो आपका होना चाहिए वो कितना होना चाहिए, दो एम एल, दो एम एल जो है आपके पर लीटर के हिसाब से आपका पड़ना चाहिए, दो एम एल पर लीटर, यानी इसका जवाब क्या होगा, ए जवाब होगा, ठीक है ना कन्हैया जी, बहुत अच्छे, आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। ये रहा, बहुत नॉर्मल क्वेश्चन है, मैचिंग का था, मैचिंग का था ये दोस्त, आपका सॉइल साइंस का क्वेश्चन है, ठीक है, सॉइल साइंस का क्वेश्चन है, मैचिंग करवाने का था, आपने अगर मैचिंग कर ली तो बता दो एक बार जल्दी से हमें, ठीक है। कह रहे सर जी सैंड स्टोन क्वार्ट्जाइट सेल को स्लेट से जोड़ देंगे, लाइम स्टोन को मार्बल से, ग्रेनाइट को क्या है नीस से। साफ साफ पहले से ही सब मैच करके रखा था, बस आंसर लगाना था आपको, ठीक है, आंसर लगाना था। आंसर क्या हो गया, आंसर इसका ए हो गया, ठीक है। आप स्क्रीनशॉट ले लेना बच्चा, इसको आराम से करते रहना, ठीक है। क्वेश्चन ये लो, पूछा है इल्लुविएशन। अब ये देखो दोस्तों कितना सरल क्वेश्चन है, अगर आपने सॉइल साइंस का बेसिक भी पढ़ा है तो आपको रॉक भी पढ़ने को आती है, रॉक से क्वेश्चन आ गया। क्वेश्चन आता है इल्लुविएशन क्या होता है, आप यहां पर क्वेश्चन देंगे, जल्दी से आंसर दो। इल्लुविएशन एक ई से होती है और एक आई से होती है, यहां पर आई वाला है यानी दोस्तों डिपोजिशन है। अब आंसर दो जल्दी से। कह रहे सर आपने जो हिंट दे दिया ना उतना ही बहुत है, <laughs> एग्जिट वाला नहीं है, ठीक है, आंसर यहाँ डिपॉजिट वाला है, तो आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा इसका बी। क्या हो जाएगा, B will be the right answer, ठीक है। मिट्टी की परत ए से बी तक जो सामग्री का जमाव होगा दोस्तों उसे क्या बोलेंगे हम लोग, इलुविएशन बोलेंगे। आंसर क्या हो जाएगा, आंसर इसका हो जाएगा बी, ठीक है। चलो लिटिल लीफ, लिटिल लीफ किसकी, जल्दी बताओ, लिटिल लीफ जो होता है किसकी कमी से होता है? लिटिल लीफ, ये क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए भाई। लिटिल लीफ बहुत सारे बच्चों के दिमाग में रहता है, सर क्वेश्चन का लेवल का रियली में ऐसे ही जाएगा। नहीं दोस्त, इस इतना तो नहीं एक्सपेक्ट कर सकते हैं, लेकिन ये तो हम तैयारी में बिल्कुल अपनी क्या बिल्कुल लूप होल नहीं छोड़ सकते हैं, ठीक है। आंसर क्या हो जा रहा है? देखो दोस्त, मैंने बोला था ना सरल क्वेश्चन आएंगे आगे, सरल क्वेश्चन आपको मिलने लग गए हैं। बी जवाब इसका क्या हो जाएगा? जिंक की कमी, बिल्कुल सही है, गुड। चलिए अगला क्वेश्चन, अब ये सिंगल लाइनर आ रहे हैं, देख रहे हो। निम्नलिखित में से कौन सा फास्फोरस मोबिलाइजिंग बायोफर्टिलाइजर है? फास्फोरस मोबिलाइजर, अब जल्दी से जवाब दो। हाँ, फास्फोरस मोबिलाइजिंग, जल्दी से आंसर दो। बैसिलस, एस्परजिलस, स्यूडोमोनास या फिर दोस्त सारे के सारे। कह रहे सर सारे के सारे लग रहे हैं, ठीक है, बिल्कुल। आंसर क्या हो जाएगा? कह रहे सर सारे के सारे लग रहे हैं, ठीक है। अगर किसी क्वेश्चन में जैसे हो सकता है कि मैं सारे प्रश्नों के उत्तर जो दे रहा हूं ये मैंने अपने जो है नॉलेज के हिसाब से रखे हुए हैं, अगर किसी का कुछ इधर उधर भी होगा तो दोस्त इसमें बिल्कुल परेशान होने की बात नहीं है। हो सकता है किसी का आंसर आपका ना भी मैच खाए। हम एक बार लेवल आपको बता रहे हैं, जो सही उत्तर है मैं प्रयास कर रहा हूं आपके हंड्रेड परसेंट सही हो। अगर एक आध प्रश्न में कभी ऐसा हो तो आप परेशान ना हो, हो सकता है हमसे भी गलती हो सकती है, ठीक है। आंसर क्या होगा? सभी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, कुछ नहीं, एफ बाई एम की ट्रेंच विधि पूछी गई है, आंसर देंगे। ट्रेंच विधि किसने प्रपोज की है? छप्पन नंबर क्वेश्चन, सही है। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हमारा क्या हो जाएगा दोस्त? बिल्कुल सही है, C N Acharya, A will be the right answer. क्या हो जाएगा? ट्रेंच, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? ए जवाब सभी बच्चों ने दे भी दिया है, C N Acharya ji, doctor C N Acharya ji, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, बताइए विखंडन कवक किस रूप में जाना जाता है? यानी कि दोस्त हम लोग बोले तो पूछा क्वेश्चन था fission fungi, fission fungi are known as, क्या बोलते हैं उसे फिजन फंजाई को? जीवाणु, वायरस, निमेटोड या नन ऑफ these. Answer दो भाई, आंसर दो भाई।
इसका आंसर हमने जो हमें जितना पता है तो हमें तो समझ में नहीं आया, इसमें नन ऑफ these होना चाहिए, ठीक है। बाकी क्या ये पूछना चाह रहे थे मेरे तो समझ में ही नहीं आया, ठीक है, मेरे समझ में नहीं आया। तो एक बार इसको आप देख लेंगे, पेपर में क्वेश्चन था तो मैंने रखा है, क्वेश्चन ये रहा। ये भी दोस्त आपका था कि भाई आपको मैचिंग करनी थी ए से बी की, और इसका जो आंसर था दोस्त वो आपका आंसर था ए, ठीक है, ए का ए, बी का बी, सी का सी, टी सी, डी का डी, ठीक है। इन्होंने सीधे पनामा पूछा किससे होता है, तो आप इसको तो बहुत अच्छे से जानते हैं, बस यहीं से आपने क्वेश्चन को पकड़ लिया। कॉटन बेल्ट आपको पता था, इन दोनों से आपके क्वेश्चन को हमने पकड़ा है बस, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा इसका? आंसर हो जाएगा आपका ए, ठीक है, इसका जवाब क्या हो जाएगा? ए। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा आप। अगला क्वेश्चन, ये भी दोस्त बहुत सरल क्वेश्चन था, खैरा डिजीज से क्वेश्चन को पकड़ लीजिए। खैरा डिजीज किससे थी? खैरा सार इससे थी, ठीक है। आपसे पूछा कि भाई आ, एक ये इससे मैच कराना था, ठीक है, और सी ऑप्शन आपका इसका एकदम सही होगा। एक का ए, बी का बी, सी का सी, डी का D. Black heart oxygen deficiency, black tip आपको मालूम है जो SO2 gas निकलती है, स्मोक निकलता है उससे होता है, खैरा जिंक से होता ही होता है, टीप बर्न जो होता है वाटर लॉगिंग से। तो दोस्त डायरेक्ट क्वेश्चन के आंसर थे ए का ए, बी का बी, ऐसे क्वेश्चन आपको देखने को मिले। आंसर क्या हो जाएगा? सी। चलो दोस्त निमेटोड में पूछा है कि बताओ नर और मादा, यानी दोस्त मेल को फीमेल से आप डिफरेंशिएट कैसे करोगे। क्वेश्चन था मेल को फीमेल से डिफरेंशिएट कैसे करोगे। तो दोस्त एक तो यह कि फीमेल जो होती है मोटी चौड़ी होती है, ठीक है, और मेल जो होता है वो कैसी होती है, मेल जो होता है वो दोस्त पतला होता है। तो पहली बात यही था, मेल जो है बेलनाकार होता है, ठीक है, फिलीफॉर्म बढ़िया से, जबकि मादा जो होती है बड़े आकार की होती है और थोड़ी सी घूमी हुई होती है, ठीक है, बड़े आकार की घूमी हुई, और ये दोस्त क्या है आराम से सीधा, ठीक है, और ये थोड़ी मोटी भी होती है। इस प्रकार से आंसर इसका था क्या? ए। ए इसका जवाब सही होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन ये लो, क्वेश्चन देखो दोस्त नए लेवल का, नए पैटर्न का पूछा था, सिनेमा, सिनेमा फॉर्मेशन किसमें कॉमन है, सिनेमा फॉर्मेशन किसमें कॉमन है। तो दोस्त हमें मालूम है बेसिडियोमाइसिटीज में हमारा क्या बनता है, कह रहे सर आपके जो है एसिड जो आपका बेसिडियोमाइसिटीज में है दोस्त उसमें हमारे क्या बनते हैं, उसमें हमारे बेसिडियोस्पोर बनते हैं, पता है। इंपरफेक्ट फंजाई तो दोस्त एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करती है तो हमें पता है दोस्त, ठीक है, इसमें ड्यूट्रोमाइसिटीज आते हैं, एस्कोमाइसिटीज और हमारा फाइकोमाइसिटीज, दो ऑप्शन बन रहे थे। यहाँ पर आंसर जो था वो क्या था, एस्कोमाइसिटीज था, ठीक है, क्या था, एस्कोमाइसिटीज, यानी B will be the right answer इसका, ठीक है। एक बार इसको चेक कर लीजिएगा आप भी। 61, 62 क्वेश्चन बताइए, निम्नलिखित में से कौन सा परीक्षण सीड वायबिलिटी यानी सीड वायबिलिटी टेस्ट का था, आंसर क्या था इसका, टेट्राजोलियम था। ये दोस्त आपका क्वेश्चन हमें फिर एक बार देखने को मिला 62 पे, ओके कोई नहीं।
ओके ओके ओके, वो दोबारा हो गया, कोई नहीं, बासठ हो चुका था, दोबारा लग गया। चीफ कंस्टिट्यूएंट ऑफ द हमारा जो हिल रिएक्शन होता है वो क्या है? हिल रिएक्शन के बारे में पूछा था, आंसर देंगे। हमसे दोस्त इसमें पूछा है कि भाई हिल रिएक्शन जो होती है, ठीक है, उसका प्रोडक्ट के बारे में बताओ। तो हमें पता था लाइट गिरती थी, पानी टूटता था, ऑक्सीजन निकलती थी और एटीपी और एनएडीपीएच2 बनता था, यही तो होता था हिल रिएक्शन में, जिसे हम लोग क्या बोलते थे, लाइट रिएक्शन ना, ग्रेना में दोस्त यही तो काम हो रहा था ना, लाइट गिरी। तो दोस्त यहाँ पर इन्होंने पूछा क्लोरोप्लास्ट में होगी कि माइटोकॉन्ड्रिया में, तो दोस्त पहले पता है हमको माइटोकॉन्ड्रिया में तो नहीं होनी है, क्लोरोप्लास्ट में। दूसरा ऑक्सीजन निकलती है नो डाउट, लेकिन हमारे लिए पूछा है चीफ कंस्टिट्यूएंट, दोस्त ऑक्सीजन तो इसका बाय प्रोडक्ट के रूप में निकलती है, यहाँ पर एटीपी और एनएडीपीएच2 क्या हो जाता है, इसका मेन प्रोडक्ट होता है। आंसर इसका क्या होगा, ए। इसको हमने पढ़ाया है आपको, ठीक है, आंसर ए हो गया। क्वेश्चन ये रहा, सी थ्री पौधे की तुलना में सी फोर पौधे फोटो रेस्पिरेशन नगण्य करते हैं, यानी सी थ्री पौधे में फोटो रेस्पिरेशन होती है, सी फोर पौधे में क्या फोटो रेस्पिरेशन नहीं होती है, हमें मालूम है, नगण्य बोल सकते हैं। ऐसा क्यों है? आंसर दिए थे इसके ए बी सी डी, एक बार आप खुद से पढ़िएगा, पढ़िए क्वेश्चन को। पढ़ा, कुछ लगा? अरे हाँ सर लग तो रहा है, बहुत कुछ लग रहा है, आप थोड़ा लगने की बातें कर रहे हैं, ज़्यादा लग रहा है। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर इसका बच्चा हो जाएगा सभी, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? सभी के सभी इसने जो लिखे थे सारे के सारे कारण एकदम से सही थे, ठीक है, डी आंसर। अगला क्वेश्चन बताओ, श्वसन के दौरान एटीपी, अरे कुछ नहीं, एक मोल ग्लूकोज, अगर मालूम है हमें ना कि भाई ग्लूकोज का एक अणु था, अब वो टूटा है, कितनी एटीपी बनाएगा? ये तो क्वेश्चन फेमस है, आंसर दे दो। One molecule, how many molecule of ATP will be formed during the respiration of one molecule of glucose? Glucose से अब यहां आल मत लगा देना मेरे लाल। हाँ श्रेया बहुत अच्छे, अर्पण, गुड्डू, कन्हैया जी, पटेल वर्मा, सत्यम, बिल्कुल चिरंजीत जी, आंसर सभी के आ गए हैं। आंसर इसका क्या होगा? अड़तीस। क्या होगा? अड़तीस। कई बार हम पढ़ते हैं ना अड़तीस एटीपी, सही जवाब है। चलिए छत्तीस या अड़तीस वे वही है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन था आईएए के विनाश के लिए, यानी दोस्तों एक तरीके से बोलो डिस्ट्रक्शन ऑफ आईएए, कौन सा इसमें से एंजाइम है जो हमारा क्या है कामगार होगा? ए, बी, सी या फिर डी। अगर हम पूछे आईआईए के विनाश के लिए यानी डिस्ट्रक्शन ऑफ आईएए, तो दोस्त हमारा कौन सा आपका जो एंजाइम होगा वो कामगार होगा? आंसर देंगे।
आंसर क्या हो जाएगा? 66, बिल्कुल सही है। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर दोस्त इसका हो जाएगा ए, आई ए ए ऑक्सीडेज। क्या हो जाएगा? आई ए ए ऑक्सीडेज, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। ये लो बताओ, निम्न में से कौन सा mRNA codon, mRNA codon synthesis of methionine, जो मिथियोनिन को बनाता है। अब बताओ दोस्त, कोडान पूछा है, लेबल देखो क्वेश्चन का। तो दोस्त मिथियोनिन को कौन सा बनाता है, तो हम ऐसे बता देते हैं, ए यू जी जो है दोस्त क्या है, ये मिथियोनिन को बनाने वाला कोडान है, ठीक है, एमआरएनए पर, ठीक है। कौन है? ए यू जी, आओ जी जाओ जी दोस्त जो होते हैं तो वो क्या होते हैं, इनिशिएटिंग कोडान। अगर आपको पता है तो बहुत अच्छी बात है। आंसर इसका क्या हो जाएगा? आंसर इसका ए हो जाएगा। क्वेश्चन रहा आपके सामने ये, यहां से शुरू होंगे बिहार स्पेशल agriculture, ठीक है। अब देखो दोस्त बिहार के agriculture को देखो जरा, पूछो निम्नलिखित में से कौन सा कथन, कथन है जो आहार पाइन के बारे में सत्य है। आहार पाइन क्या है? एक मेथड है इरिगेशन का, आहार पाइन, ठीक है। हाँ, अब आंसर दो। ये एक पारंपरिक दोस्त बाढ़ जल जो है संचयन प्रणाली है, पहला traditional flood water harvesting system, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, आहार पाइन बोलते हैं। दक्षिण बिहार में बहुत लोकप्रिय है। दूसरा क्या ये, और एक ये समुदाय प्रबंधित सिंचाई प्रणाली है, इससे पानी को स्टोर करके बाद में क्या करते हैं, सिंचाई कर लेते हैं। क्या ये दोस्त हमारा सारे के सारे सही हैं? आंसर दो। अहर पाइन, तो दोस्त हम बता दें अहर पाइन दोस्त जो ये सारे के सारे सही हैं। ये एक हमारी क्या है, ट्रेडिशनल वाटर हार्वेस्टिंग का तरीका है। इसके बाद उसको हम लोग दक्षिण बिहार में, यानी कि दोस्त हमारा दक्षिण बिहार का मतलब समझते हो ना, एमपी से लगा हुआ क्षेत्र बहुत कॉमन है। वहां पर पानी के लिए आपकी मालूम होगी सप्तकोशी जो है बहुत ज्यादा फेमस नदी है, जो सबसे ज्यादा बाढ़ लाती है, बहुत ज्यादा वेग है उसमें, वहां पर ज्यादा देखने को मिलती है। सामुदायिक प्रबंधित सिंचाई प्रणाली दोस्त इसे हम लोग मानते हैं। आंसर इसका क्या है? आंसर इसका डी है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन था ये, क्वेश्चन था कि भाई हमारे agriculture में बहुत सारे प्रोडक्ट हैं, जैसे एक हमारा लीची हो गया, बहुत ज्यादा आपकी फेमस है वहां पर, मैंगो हो गया, आम बहुत ज्यादा फेमस है। ऐसे टोटल फ्रूट और टोटल वेजिटेबल पूछा है कितना परसेंट आपकी टोटल वेजिटेबल इंडिया में जो पैदा होती है, बिहार का कितना भाग है। जैसे पूछा है लीची पूरे इंडिया में जितनी होती है उसका, उसका दोस्त कितने प्रतिशत बिहार में होता है, कह रहे सर इकहत्तर प्रतिशत, पढ़ते हो ना आप, सबसे ज्यादा बिहार में होती है। मैंगो का कितना प्रतिशत आपका होता है, तो ऐसे टोटल फ्रूट का कितना होता है, आंसर दो जल्दी से, ठीक है। आंसर, आंसर अगर आपको पता है तो दो।
आंसर इसका है सी, आंसर है सी। ए का दूसरा, ठीक है, लीची इकहत्तर प्रतिशत, ठीक है, बी का पहला मैंगो आपका तेरह प्रतिशत, वहीं पर दोस्त आपका सी का पहला यानी टोटल फ्रूट का दोस्त क्या रहेगा, टोटल फ्रूट का छह दशमलव सात प्रतिशत और वेजिटेबल का दोस्त क्या है नौ दशमलव आठ प्रतिशत। क्वेश्चन ये बिहार से पूछा है, टोटल में कितना, यानी दोस्त आपको बिहार की स्टैटिक्स जो है agriculture में पढ़नी पड़ेगी। ये हमारी बिहार की स्टैटिक्स है, ठीक है, agriculture की। क्वेश्चन, ड्रैगन फ्रूट के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सही है? ड्रैगन फ्रूट पे भी क्वेश्चन आ गया, पूछा है इसे कमलम के नाम से भी जाना जाता है क्या? कह रहे हाँ सर, इसका नाम बदल दिया गया, क्या नाम रख दिया गया? कमलम, सही है। दूसरा, आयरन भरपूर होता है, बहुत फेमस ला दोस्त, आयरन तो होता ही होता है। बिहार में इसकी पहली खेती 2014 में किशनगंज केवीके में केवीके में शुरू की गई थी। हमने कहा हाँ भाई शुरू की गई थी। आंसर इसका क्या हो गया? आंसर हो गया डी। क्या हो गया? डी। देखो दोस्त कमलम यानी दोस्त ड्रैगन फ्रूट से भी क्वेश्चन आ गया, ठीक है, डी आंसर। अगला प्रश्न, फिर दोस्त वही बात, सीड रेट से क्वेश्चन पूछ लिया, सीड रेट से क्वेश्चन पूछ लिया। दोस्त आलू से तो बहुत अच्छे से पकड़ सकते हो, क्योंकि टन में अगर कोई चीज की सीड रेट है तो वो सिर्फ आलू है, ढाई टन, दो से ढाई टन, बाकी तो ग्राम में दी है, तो ठीक है। अच्छा किलोग्राम में आ गए, किलोग्राम में किसको होगा, कॉलीफ्लावर का, टमाटर का या कैरेट का? तो दोस्त याद कर लेना, कैरेट, गाजर का जो होता है किलोग्राम में। सी का आंसर क्या होगा? ए, और डी का आंसर चार। आंसर मिला लो कहीं पर अगर मिल जाए, डी का चार इसमें भी, डी का चार इसमें भी, सी का एक, सी का एक, सी का एक सिर्फ इसमें, तो आंसर क्या हो जाएगा दोस्त? आंसर हो जाएगा हमारा सी। क्या हो जाएगा? C will be the right answer, ठीक है। चलो देखे दोस्त लेवल। अगला क्वेश्चन वैरायटी से, वैरायटी से हॉर्टिकल्चर की वैरायटी से क्वेश्चन बहुत अच्छे से पता है आपको। मालदा और जरदालू किसकी वैरायटी है? तो दोस्त मालदा जरदालू और मैंगो की है, तो मैंगो को जोड़ लो, ठीक है। लीची की कह रहे सर सीधे सीधे लिखा स्वर्ण रूपा, स्वर्ण रूपा किसकी है? लीची की। चलो दूसरे वाले को इधर से जोड़ दो। अच्छा अब गुआवा की, गुआवा की दोस्तों देखो सरदार लिखी थी यहाँ पे, जोड़ दो, गुआवा से इसको जोड़ दो। पाइनएप्पल की क्वीन होती है, देखो आपको पता है क्यू और पून, देखो दोस्त यहां से मिल गया। तो बी का पहला, ए, ए का दूसरा, यानी दोस्त एक तो ये, एक तो ये, बी का पहला, बी का पहला दोस्त सिर्फ यहां पर आंसर हो गया हमारा डी। क्या हो गया? डी आंसर हो जाएगा। ये दोस्त आपका बिहार का क्वेश्चन है, गजब मैचिंग के दस क्वेश्चन है दोस्त इसमें। देखो क्वेश्चन था, बताओ बिहार में इसकी खेती 2014 में किशनगंज केवीके में शुरू की गई थी। गलत हो गया, इसका सही हमने क्या है नहीं कर पाया, उधर से आ गया कॉपी, ओके छोड़ दो। क्वेश्चन ये है कि इसमें से किसको हैंगिंग गार्डन में करते हैं, हैंगिंग गार्डन में करते हैं, इसका हिंदी सही नहीं हुआ है, पीछा वाला आ गया है दोस्त, ठीक है। बताओ हैंगिंग गार्डन में क्या करते हैं, पेपर को, लेट्यूस को, टमाटर को या सभी को?
आंसर दो जल्दी से बताओ, हैंगिंग गार्डन में क्या करते हैं? पेपर, लेट्यूस, टमाटर या सभी को? तो दोस्त याद कर लेना, ये सारे के सारे हैंगिंग गार्डन में किए जाते हैं। आकाश सर ने कई बार पढ़ाया दोस्त। आंसर इसका क्या है? डी है, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन सीधे सीधे उठा के लगा दिया agriculture में। बिहार राज्य का कुल खाद्यान्न उत्पादन कितना था 2021-22 में? कुल खाद्यान्न उत्पादन बिहार राज्य का, ये बिहार स्पेशल agriculture दोस्त, देखो बिहार स्पेशल है, इसे पढ़नी पड़ेगी आपको, खूब देख लो, सिर्फ लेवल है आपके लिए, एक तरीके से ये समझ लो दोस्त, ये सारी चीजें आपको पढ़नी है। लगा ना सर हिला डाला, कह रहे सर हिला डाला, मजा तो आई लेकिन लगा कुछ ना कुछ तो है। बिहार स्पेशल है दोस्त ये। आंसर क्या है? आंसर दोस्त हमारा हो जाएगा सी, एक सौ चौरासी दशमलव छह आठ छह लाख मैट्रिक टन जो है बिहार का क्या रहा, कुल खाद्यान्न उत्पादन रहा है। क्वेश्चन देखो मेरे लाल, नहीं बोलते हैं तेल देखो तेल की धार देखो, वैसे ही दोस्त है क्वेश्चन देखो क्वेश्चन की धार देखो दोस्त, मजा आ गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछा है 2021-22 में बिहार राज्य का कुल खाद्यान्न उत्पादन, गलत हो गया। The main cause of flood in Bihar, Bihar में जो फ्लड है यानी दोस्त जो बाढ़ है उसका मुख्य कारण क्या है बिहार में? बिहार में ठीक है, यानी कि दोस्त जो बाढ़ है उसका मुख्य कारण क्या है, मुख्य बाढ़ का मुख्य कारण ये दोस्त हम ही ने किया है, ठीक है। अभी पता नहीं इधर का उधर कैसे हो गया है, <laughs> हुआ होगा पिछले वाले में भी था, इसमें भी हुआ है। नेपाल में पहाड़ियों के बीच कृषि और देहाती भूमि वनों के रूपांतरण में वृद्धि, यानी कि दोस्त आपने जो ये किया है ना एक तरीके से पास्चरल लैंड को जो आपने वहां पे कुल मिला के हिल्स ऑफ नेपाल वहां पे आपने जो खत्म किया है तो पानी का बहाव तेज हो गया, झर्र से पानी नीचे आता है। दूसरा, सप्तकोसी नदी में वार्षिक अपवाह की वार्षिक वर्षा में वृद्धि, वहां पर वार्षिक अपवाह में वृद्धि, पहले पानी कम आता था अब उस नदी में पानी भी ज्यादा आने लगा है। हमने कहा अच्छा, सप्तकोसी के प्रवाह में ढाई गुना बढ़ गया दोस्तों, उसकी वेग भी बढ़ गया, कह रहे आप ढाई गुना पानी ज्यादा है तो वेग तो बढ़ेगा दोस्तों। आंसर क्या है? सभी, यानी कि सारे के सारे कारण है जिससे कि जो बिहार में दोस्त है क्या बहुत ज्यादा फ्लड आता है। आपको पता होगा जब भी बाढ़ आती है ना मानसून के सीजन में बिहार हमेशा क्षतिग्रस्त हो जाता है। आंसर इसका यही है क्या, सभी के सभी, ठीक है। अगला क्वेश्चन, फिर मैचिंग से क्वेश्चन था, क्वेश्चन पूछा गया था इस सबकी दोस्त आपको क्या बनाना था, आपको एक दूसरे से क्या करना था, आइसोलेशन डिस्टेंस बतानी थी सर्टिफाइड सीड के लिए, सर्टिफाइड सीड के लिए। एक बार क्वेश्चन आप देख लो, मैं आपको आंसर बता दूंगा, ठीक है। क्वेश्चन आप देख लो, आंसर मैं बता दूंगा।
स्क्रीनशॉट ले लेना बच्चा इसका। हाँ सच में हिला डाला ना, <laughs> कह रहा सर जी ज्यादा हिला डाला है, मजा ही आ गया है अब तो, हैं लग रहा है पेपर का लेवल ऐसा आएगा। सही है, आंसर क्या हो जाएगा दोस्त? आंसर इसका हो जाएगा सी, ठीक है, C will be the right answer. A का चौथा स्वर्गम जो है दोस्त उसका क्या हो जाएगा? 200, शुगर बीट, पोटैटो, मेज। चलो कोई नहीं, आप एक बार इसको जो है मैच कर लीजिएगा, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन बिहार से, बिहार का पूछा है, बताओ निम्नलिखित में से बिहार का कौन सा गांव है जो भारत का पहला पोषण बन, पहला पोषण, यानी दोस्त एक तरीके से पूछो तो बोला गया है ever first ever nutritional of India, India के लिए न्यूट्रिशनल बन गया है। आंसर दो, बिहार का एकमात्र जिला, which of the following village Bihar become the first ever nutritional of India, answer दो। हमारा कुकारी बीघा, हसपुरा, या फिर दोस्त हमारा कुरुक्षेत्र, या फिर दोस्त हमारा क्या है रफीगंज। आंसर दो, बिहार का कौन सा पोषण पहला पोषण बन गया? आंसर दो। हाँ, आंसर क्या हो गया? आंसर दोस्त है इसका ए, ठीक है, कुराकी बीघा। आंसर क्या हो जाएगा? कुराकी बीघा, आंसर हो जाएगा इसका ए, ठीक है। अगला क्वेश्चन ये लो, पूछा है बिहार का निम्नलिखित में से कौन सा बिहार का सबसे पुराना केवीके है? सबसे पुराना का मतलब है दोस्त सबसे पहला पूछ रहा होगा ना, आंसर दो, बात एक ही है, कौन सा है? मुंगेर पटना में जो है, या फिर हमारा हरनौत जो ना, नालंदा में है, विजयनगर जो हमारा बंका में है, या फिर हमारा अरियरी जो हम लोग अरियारी बोलते हैं दोस्त वो हमारा जो शेखपुरा में है। कौन सा इसमें से है जो सबसे पुराना हमारा केवीके है? आंसर दो जल्दी से। हाँ नहीं बच्चा विशाल, हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में आता है, ठीक है, एक तरफ हिंदी और दूसरी तरफ इंग्लिश, ठीक है। पेपर आपका, पेपर आपको मिलेगा, लेके आओगे आप, ठीक है। आंसर क्या होगा? बहुत अच्छे, ए आंसर, ठीक है, मुंगेर पटना। क्या है? मुंगेर पटना में जो दोस्त है ये सबसे पुराना हमारा है। A will be the right answer. सारे बच्चों ने लगभग दिया है, लेकिन गलत ज्यादा हो रहे हैं, ठीक है। कह रहे सर जी नए नए प्रश्न है, हम तो इसे सुने ही नहीं कभी। कोई नहीं, एक बार आपको देखना है, सब जान जाओगे। पूछा है बिहार का पहला जैविक गांव कौन सा है? जैविक गांव कौन सा है बताओ। जैविक गांव, बिहार का जैविक गांव पूछा है, आंसर दो। आंसर क्या हो जाएगा? खेड़िया, या फिर हमारा अररिया, या फिर दोस्त डंग, या फिर दोस्त उबरा। उबरा भी गांव, ये दोस्त हमारा पहला जैविक गांव जो अभी आपको बहुत रिसेंट में चर्चा में भी रहा, ठीक है, 2022-23 में जैविक गांव पूछा था। आंसर दो।
कह रहे सर जी ये तो क्वेश्चन वास्तविक बहुत बढ़िया है, हैं? बिहार agriculture है, देख रहे हो ना दोस्त। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा क्या? केडिया। क्या है केडिया जो दोस्त है, ये गांव बिहार का पहला जैविक गांव है। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने, ये लो बताओ, बताओ बिहार का वर्तमान agriculture मिनिस्टर। ये क्वेश्चन पेपर में ही आया है, पेपर में ही आया हुआ क्वेश्चन है, बिहार के ही पेपर में आ गया। बताओ बिहार का agriculture मिनिस्टर, बताओ जल्दी से आंसर। सर जी नहीं पढ़े हैं कभी। हाँ सुमन बच्चा, इसका जो है एग्जाम तीन महीना लगभग मिलना चाहिए। अमित कह रहा सर हवा नहीं लग रही है। <laughs> हवा नहीं लग रही है, ये सही था। आंसर क्या होगा? हाँ आंसर क्या हो जाएगा? बता दो बता दो बता दो, हम देख रहे हैं ए बी सी डी आप लगा दो। ये सही है, सारे बच्चों का ये आंसर सही कह रहे हैं सर जी, ये तो बता ही सकते हैं, ठीक है। कुमार सर्वजीत जी, ये भी आया हुआ एग्जाम में ही क्वेश्चन है, ठीक है, आपके agriculture एग्जाम में आंसर हो जाएगा सी, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना किस वर्ष शुरू हुई? बढ़िया क्वेश्चन है, इस सारे आपको आएंगे। प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना किस दौरान शुरू हुई थी? 2015-16, 18-19 या फिर हमारा 16-17 या फिर आपकी 19-20। आंसर दो जल्दी से, ये भी आपका पेपर आपका बिहार लोक सेवा आयोग में ही पूछा गया है, जल्दी से आंसर दो। लाइक करने में कितनी कंजूसी करते हो ना तुम लोग, कह रहे सर करेंगे करेंगे, पहले सर समझ तो आए, पेपर की हवा तो लगे, है? सही है, बिल्कुल सही कह रहे बच्चा। कृषि विज्ञान केंद्र केवीके को बोलते हैं। ऑनलाइन नहीं होगा बच्चा नील, इसे ऑफलाइन ही होगा, ठीक है, पेपर ये ऑफलाइन होगा, पीसीएस का पेपर ऑफलाइन ही होता है। आंसर क्या हो जाएगा दोस्त? आंसर क्या हो जाएगा? 81, ठीक है, आंसर हो जाएगा सी, ठीक है। 2016-17 प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना क्या हो जाएगी हमारी? बिल्कुल सही है, ठीक है। चलें आगे, चलो अगला क्वेश्चन ये रहा, बताओ महालेनोबिस राष्ट्रीय फसल पूर्वानुमान केंद्र, जिसको हम लोग बोलते हो एम एन सी एफ सी द्वारा भारत के सबसे सूखा प्रवण जिलों के रूप में पहचान की गई है। यानी दोस्त आपके ये पूरे इंडिया के इन्होंने पूछे थे, महालिनोबिस मॉडल आया था, उस मॉडल के अकॉर्डिंग जो सबसे ज्यादा आपके सूखाग्रस्त वाले थे एरिया पूछा है, ऐसे कितने जिले जो हैं दोस्त हमारे हैं, हर स्टेट के जिलों को यहां पर काउंट किया गया था, ठीक है। महालिनोबिस मॉडल में बताना था आपको कितने आपके जिले हैं। आंसर क्या हो जाएगा? देखो दोस्त ये जब क्वेश्चन आया था, ठीक है, 82 में ये क्वेश्चन जब आया था उस टाइम दोस्त आपका आंसर क्या था हमें नहीं पता है, लेकिन दोस्त इस समय लगभग जो है 150 के समथिंग है। सब कहीं डेटा जो दिया गया है वो राज्यों का दिया गया है, स्टेट का दिया गया है, ब्लॉक का दिया गया है, और ये क्वेश्चन बना था किसका? जिले का। तो जिले का तो भाई मेरे पास कोई डेटा मिला नहीं हमें, ठीक है। चलो ब्लॉक का बना था लगभग जो है 1200 से 1500, पता नहीं। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना कब शुरू हुई? आंसर दो, ए बी सी डी। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, ये भी दोस्त आपका बताओ, पीसीएस में पेपर ये भी आया क्वेश्चन है। यानी दोस्त एक तरीके से बताए ना, 30 से मतलब 25 से 30 क्वेश्चन आपके इजी थे, मतलब एक तरीके से करने वाले थे। 25 से 30 तो आप आराम से टच कर सकते थे, और लगभग दोस्त 25 से 30 ऐसे भी थे जो आपने कभी सुने नहीं होंगे, और कम से कम 20, 15 से 20 क्वेश्चन आपके बिहार agriculture से इसमें है, ठीक है। ये चीज बड़ी इसमें जो है थोड़ी सी देखने को मिली है, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? कह रहे सर जी ये तो बहुत बार पढ़ा हुआ है, ठीक है, 2016 2016, बढ़िया बढ़िया बढ़िया, सभी का आंसर आ गया है। आंसर क्या हो जाएगा? सी है, 18 फरवरी 2016, ठीक है, ठीक है, बहुत बढ़िया। चलो अगले क्वेश्चन पे आओ। अगला क्वेश्चन है एपीएमसी, कृषि उपज बाजार समिति, जिसे ए, ए क्या बोलते हो, एपीएमसी बोलते हो, इसका अधिनियम कब आया है? अधिनियम कब आया है? आंसर दो, अधिनियम कब आया है? 84। एपीएमसी दोस्त वैसे अगर बात करो तो इसका रूल जो है एपीएमसी जो अधिनियम आया था 2003 में आया था, ठीक है, लेकिन 2017 में इसमें कुछ मॉडिफिकेशन किए गए थे। क्वेश्चन लेकिन पूछा है अधिनियम कब आया था, तो अधिनियम तो आया था 2003 में, ठीक है। ये क्वेश्चन जो है आपके पेपर में भी गलत था, जो बिहार का agriculture हम आपके सामने लेके आए हैं, बिहार लोक सेवा आयोग का। लेकिन दोस्त इसमें मॉडिफिकेशन जरूर 2017 में किए गए, तो 2017 में एक तरीके से भले मान लें, लेकिन आंसर इसका 2003 होना चाहिए। जो मैंने सर्च किया है उसमें 2003 आ रहा है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन पूछा है जीएसटी कब आई थी, जीएसटी कब लागू हुई है, कब लागू की गई। क्वेश्चन ये नहीं है कब आई थी, लागू कब हुई है ये पूछा है। ये क्वेश्चन देखो जरा नया है एकदम से। जीएसटी कब लागू की गई है? 1 जुलाई 2016, 1 जुलाई 2017, 1 जुलाई 2018 या 15 अगस्त 2018। आंसर दो जल्दी से, ए बी सी डी क्या लगाएंगे? सही है, बी लगाएंगे, सही है, बी है, बी है, बी ही है भाई, बी ही है। 2017, ठीक है, 1 जुलाई 2017 को क्या शुरू कर दी गई थी, ठीक है, कब शुरू हुई है? 2017, ठीक है, 85 नंबर हो गया। अगला क्वेश्चन ये लो, जीएसटी के तहत निम्नलिखित में से किसमें न्यूनतम दरें हैं? यानी कि दोस्त हमें यह बताना था सबसे कम जीएसटी किसमें होती है, सबसे कम, ठीक है, हाँ न्यूनतम बताओ।
पेस्टिसाइड में दोस्त 18, ठीक है, ड्रिप स्प्रिंकल आपके इरिगेशन इक्विपमेंट में 12, ट्रैक्टर में भी आपका 12, ठीक है। और दोस्त आपका जो है इसमें अगर पूछा जाए फर्टिलाइजर में तो दोस्त आपकी 5 से 12, तो दोस्त इस तरीके से देखा जाए तो फर्टिलाइजर आंसर होना चाहिए था, ठीक है, क्या होना चाहिए था, फर्टिलाइजर, लेकिन दोस्त उसमें भी 5 से 12 है तो हमारे समझ में थोड़ा सा परे हो गया, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन पूछा है, बिहार का कुल सकल घरेलू उत्पाद कृषि में योगदान कितना है, यानी जीडीपी, यानी वही नहीं जैसे हम पूछते हैं agriculture का पार्ट कितना है बिहार की, अगर जीडीपी देखी जाए, ये रही बिहार की जीडीपी, ये रहा बिहार और बिहार की ये रही जीडीपी, ठीक है। अब जीडीपी में agriculture कितना अपना जो है पार्टिसिपेशन रखता है, ये पूछा है क्वेश्चन। आंसर दो, चौदह दशमलव आठ प्रतिशत आपका, चौबीस दशमलव आठ प्रतिशत, इकतीस दशमलव आठ या फिर आपका चवालीस दशमलव आठ। आंसर दो। जैसे हमारा agriculture आप अगर देखोगे पूरी इंडिया में तो लगभग आपके अठारह से बीस प्रतिशत रहती है, कह रहे हाँ सर, ऐसे ही दोस्त आपकी वहां की सिर्फ जीडीपी में पूछा गया था। आंसर दो। तो सीधे पता है agriculture क्षेत्र है, जीडीपी तो बहुत अच्छा रखेगी, बिल्कुल रखना चाहिए। और दोस्त आंसर इसका पता क्या था, चौबीस दशमलव जो है आठ प्रतिशत, चौबीस दशमलव आठ प्रतिशत हिस्सेदारी रखता है कौन, agriculture. कौन रखता है, agriculture. आंसर हो जाएगा बी, ठीक है। चलो अगला प्रश्न ये लो, बहुत सरल, बिहार में जल जीवन हरियाली मिशन कब आया, बिहार में जल जीवन हरियाली मिशन कब शुरू हुआ? ये agriculture में ही क्वेश्चन है दोस्त, सौ में ही। आंसर दो जल्दी से, हम अट्ठासी पे आ गए हैं, जल्दी से आंसर दो। हाँ बिल्कुल, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट जीडीपी, बिल्कुल अमित पटेल जी वही, ठीक है। हाँ आंसर क्या हो जाएगा, जल हरियाली, जल जीवन हरियाली, आंसर क्या हो जाएगा अट्ठासी, D D D D D D, सही है। दो अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस कब आई है, दो अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को हमारे पास कौन सी आई है, जल जीवन हरियाली मिशन, कहां पर, बिहार में शुरू होती है। आंसर इसका हो गया डी। यानी दोस्त आपको बिहार की स्कीम्स भी पढ़नी पड़ेंगी, ठीक है, समझ गए ये बात, भूलना नहीं है दोस्त, बिहार की स्कीम पढ़नी पड़ेगी, बिहार राज्य का पेपर दे रहे हो तो दोस्त पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। हाँ बिहार के तब तो खैर सर पढ़ ही रहे थे। क्वेश्चन देखो दोस्त, क्या गजब क्वेश्चन पूछा है। आपको पता है ये जो राजेंद्र प्रसाद कृषि विश्वविद्यालय है, ठीक है, ये पहले विश्वविद्यालय नहीं था दोस्त। पूसा पे हमारी क्या थी, पूसा नई दिल्ली में हमारा आईआरआई बना था, बाद में याद करो चौंतीस में हमारा वहां पे भूकंप आया, छत्तीस में शिफ्ट कर दिया गया दिल्ली के पूसा रोड दिल्ली निकल जाओ, याद है ना दोस्त। वो जो आपका वहां पर पहले जो हमारा बना हुआ था क्या दोस्त, आ, हमारा ये आईआरआई, वहां की बिल्डिंग में ही कृषि जो आपका केंद्रीय किस जो कृषि विश्वविद्यालय है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कृषि विश्वविद्यालय, ये शुरू कर दिया गया कहां पर, उसी वही जगह पूसा में ही। और दोस्त ये अस्तित्व में कब आया, ये क्वेश्चन देखो जरा, अस्तित्व में कब आया? 7 अक्टूबर 2015, 7 अक्टूबर 2016, 7 अक्टूबर 2017, 7 अक्टूबर 2018। आंसर दो। ये देखो दोस्त क्वेश्चन क्या गजब पूछा है, नया है ना एकदम से, लेकिन बहुत सारे बच्चों ने भैया सही कर दिया है। सर के हम जो है बी आंसर के साथ जाएंगे। तुम्हें नहीं पता है दोस्त, ये तुम्हें पता ही नहीं होगा कि वहां पर ये कृषि विश्वविद्यालय बना कब था, राजेंद्र प्रसाद कृषि विश्वविद्यालय, और ये कहां बना था। समझ गए मेरी बात? सही है। अरे परेशान ना गुड्डू बच्चे, आंसर क्या हो जाएगा? बहुत सही, बहुत सही, बहुत सही। 2016, 2016 झड़ी लगा दिए हैं, अब सही है। आंसर क्या है? 2016, ठीक है, 7 अक्टूबर 2016, B will be the right answer. अगला क्वेश्चन ये लो, बिहार में मोकामा ताल कहां पर है? बिहार में मोकामा ताल कहां पर है? आंसर दो। पटना में, दरभंगा में, नालंदा में, या फिर हमारा मयूरभंज में? आंसर दो। मयूरभंज में, नालंदा में, दरभंगा में, या फिर दोस्त पटना में? आंसर दो। बिहार में मोकामा ताल कहां पर है? आंसर दो जल्दी से। हाँ, बिहार का एग्जाम बीओ का फर्स्ट टाइम नहीं कंडक्ट हो रहा है, first time objective paper conduct हो रहा है, पहले सब्जेक्टिव पेपर में आता था, ठीक है, याद कर लीजिएगा। आंसर क्या हो जाएगा इसका? ठीक है, सब लोग जल्दी जल्दी से आंसर करो यार। हाँ, पटना पटना पटना, अरे बिल्कुल ठीक है, पटना गजब का नाम है ना, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? ए, ए हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। ये रहा आपके सामने अगला प्रश्न, डियारा कल्टीवेशन, तुमने सुना ना डियारा भूमि, जो डियारा भूमि पर उगाने के लिए बेस्ट क्रॉप आपकी कौन सी होती है, सबसे अच्छी क्रॉप कौन सी है? राइस को, अरे यार तुमने कभी देखा हो, कभी कभी कहीं कहीं पर जो नदियां नदियां निकली होती है उनके किनारे बालू आलू में देखा होगा तुमने, किनारे वो क्या करते हैं, उस पतार खड़ी कर देते हैं, इधर तरफ आराम से कल्टीवेशन करते रहते हैं। डियारा कल्टीवेशन नदियों किनारे करना किसको सबसे ज्यादा प्रेफर करते हैं? राइस को, व्हीट को, शुगर कैन को या कुकरबिट्स को? आंसर दो। डियारा कल्टीवेशन में किसको प्रेफर किया जाता है? बहुत अच्छे, कुकुरबिट्स को। किसको? कुकुरबिट्स को, बिल्कुल, बहुत अच्छे आकांक्षा, बहुत अच्छे अर्जुन, नील, बहुत बढ़िया। आंसर क्या हो जाएगा? कुकुरबिट्स को, ठीक है, आंसर हमारा डी हो जाएगा। चलो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन ये है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन बिहार के ताल क्षेत्रों की मिट्टी, ताल समझते हो ना दोस्त, जहां पर पानी भर जाता है, उनके लिए सही नहीं है। तो दोस्त ये सारे के सारे आप एक बार पढ़ लो, लेकिन हम जो सही नहीं है उसके बारे में बता देते हैं। आंसर है इसका डी, कि भाई वहां पर सूक्ष्म पोषक तत्व तो भरपूर मात्रा में होते हैं। दोस्त ऐसा तो हो ही नहीं सकता, देखो साफ साफ लिखा है सही नहीं है। ताल क्षेत्र में क्या आपके पोषक तत्व बहुत बढ़िया होते हैं, तो, तो खेती बहुत बढ़िया हो जाती। आंसर इसका डी था कि भाई आपके जो पोषक तत्व बहुत भरपूर मात्रा में नहीं होते हैं, यानी डी इसका सही जवाब था, ठीक है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन ये है कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण जो गरीब अन्न योजना के तहत कितनी आबादी कवर है? प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत कितनी जो है हमारी पॉपुलेशन को कवर किया गया है? आंसर दो जल्दी से।
बहुत अच्छे, कितने करोड़? 80 करोड़, ठीक है मान लिया। अरे जरा जोर से बोल देते। अरे सर जी पेपर इतना कठिन है, सर आप मजाक कर रहे हैं। देखो दोस्त, सबसे बढ़िया साधन होता है अपनी तैयारी को बेस्ट करो, तैयारी को बेस्ट करो, कोई फर्क नहीं रह जाएगा यार ये सब चीजें कवर करने में, ठीक है। बहुत बढ़िया, बी आंसर दे रहे हैं 80 करोड़, सही है, सही जवाब है, बी ही आंसर होगा 80 करोड़, ठीक है, बहुत बढ़िया। agriculture के लिए तुम्हारी 4 बजे क्लास लेते हैं हम, 4 बजे 4 पीएम पे मंथन के नाम से दोस्त। अगर आप नहीं जानते हो तो दोस्त कभी आओ वहां मंथन करने एक बार, मजा आ जाएगा, ठीक है। और एक आपकी एक, एक बजे आपकी शुरू हो गई है, वो आपके बिहार के लिए ही है, BAO के लिए ही है, BAO BSADO। Bihar राज्य में निम्नलिखित जिलों में किसके कि, किस जिले में दलहनी मिट्टी है, दलदली मिट्टी, सॉरी सॉरी दलदली मिट्टी है, <laughs> दलदली मिट्टी पूछी है, किस जिले में दलदली मिट्टी है? वेटलैंड डे याद है ना, हाँ 2 फरवरी वाला दोस्त वही है। बताओ, चंपारण में, वैशाली में, या फिर हमारा मधुबनी में, या नालंदा में, कहां पर दलदली मिट्टी है? क्या आंसर लगाएंगे? सही है, कह रहे सर आंसर की बात ही ना करो, ये तो कभी पढ़ा ही नहीं है। आंसर क्या हो जाएगा? ए आंसर हो जाएगा चंपारण, ठीक है। चंपारण में आपकी क्या है? दलदली मिट्टी है। ए बच्चों ने आंसर दिया भी है, कुछ बच्चे जो हमारे बिहार के हैं, सही जवाब है, ए जवाब होगा चंपारण, ठीक है। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, बताओ किस वर्ष बिहार को चावल उत्पादन में के लिए कृषि कर्मण पुरस्कार दिया गया? क्या गजब का पुरस्कार, कृषि कर्मण पुरस्कार दिया गया चावल के लिए, कि चावल आपने बहुत बढ़िया उत्पादित किया है, इसके लिए दिया गया था। आंसर दो जल्दी से, ए बी सी डी, 2013, 14, 15 या फिर 16। इसमें जो ऑप्शन दिया गया है वो 2013 दिया गया है, लेकिन कृषि कर्मण पुरस्कार दिया गया था 2011-12 में, ठीक है, 2011-12 के उत्पादन के लिए दिया गया था। तो दोस्त आंसर क्या हो जाएगा आपका? 2013। अब इन्होंने समझ नहीं पाए हम, चावल उत्पादन किस वर्ष के लिए पूछा। अगर इन्होंने पूछा है चावल उत्पादन के लिए तो आंसर लगाएंगे 2000 आपका 11-12, ठीक है। इस चक्कर में मिला है इनको, तो वो मिला था 2013 में। अभी किस बात को लेके पूछ रहे थे तो आंसर तो इसमें 11-12 नहीं दिया था, तो 13 आंसर लगाना सही समझा गया। समझे मेरी बात को? इस उत्पादन के लिए दिया गया था, इस टाइम दिया गया था, तो किस वर्ष मिला था इन्हें?
2013 में, और किस वर्ष के उत्पादन के लिए? 11-12 के उत्पादन के लिए। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन ये था बिहार की क्रॉप इंटेंसिटी पूछी थी, ठीक है। क्रॉपिंग इंटेंसिटी कितनी है? क्रॉपिंग इंटेंसिटी जो है सबसे अधिक, सबसे तीव्रता हमने पूछी क्रॉपिंग इंटेंसिटी सबसे ज्यादा कहां की है, ये बताओ। क्रॉपिंग इंटेंसिटी बिहार में सबसे ज्यादा कहां की है? आपका जो सहरसा है कोसी डिवीजन में, या आपका सोहर है, ठीक है, जो हमारा तिरहट डिवीजन में आता है, या ईस्ट चंपारण है जो हमारा तिरहट में आता है, या इसमें से कोई नहीं। आंसर दो। पहले मैंने बताया था दोस्त कोसी नदी के बारे में बहुत सारी बातें की थी, तो आपको पता होगा, ठीक है। बच्चा कुमार रंजीत चरणजीत, पहले रिकॉर्डिंग अपलोड अपलोड होने वाली थी, अब लाइव चलेगा और रिकॉर्डिंग भी मिलेगी। सर कब मिलेगी? अरे बच्चा एक आध दिन का इंतजार कर लो थोड़ा सा, आपको रिकॉर्डिंग ऐसा तो है नहीं किसी की दे देंगे, आपको पीसीएस की ही रिकॉर्डिंग मिलने वाली है। कल हमारा सिलेबस शाम को डिस्कस हो गया है कि हिंदी जो है टेंथ लेवल के आने वाली, तो हिंदी का लेवल वही रखना है क्योंकि हिंदी क्वालिफाइंग है, आपको पता होगा तीस परसेंट चाहिए ना, उसके मार्क्स जुड़ रहे हैं, तो हिंदी के चक्कर में थोड़ा रुक गया था। आपकी दो दिन में रिकॉर्डिंग मिल जाएंगी, लाइव बैच भी चलेगा, रिकॉर्डिंग भी मिलेगी। जल्दी खत्म करना, रिकॉर्डिंग पढ़ लो, लेकिन लाइव जरूर आना, क्योंकि दोस्त आपको क्या देना है हमें, हमें आपको एक एक परसेंट सोल्यूशन देना है। ये सारे बैच आपके लाइव रहने वाले हैं। Agronomy, horticulture, physiology, soil science, genetic plant breeding, जो दोस्त आपको यहां लेवल दिखा रहे हैं यही लेवल आपको पढ़ाना है। क्यों? और हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में पढ़ाना है। क्यों? क्योंकि दोस्त आपने लेवल देख लिया, आपने बहुत अच्छे से देख लिया ना। ये हमारा बैच की खासियत रहेगी। अगर आप इनरोल करना चाहते हैं तो बाई सात सौ तिरासी लगा के अभी इनरोल करवाते हैं आपको, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर दोस्त इसका हो जाएगा ए। क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ए, ठीक है। क्रॉपिंग इंटेंसिटी किसकी है? कह रहे सर जी हमारा जो सहरसा है कोसी डिवीजन में इसकी सबसे ज्यादा है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन में आ जाओ। अगला क्वेश्चन ये है, बताओ किस जिला बिहार में आम उत्पादन में सबसे आगे है? आम उत्पादन में सबसे आगे कौन सा जिला है? आंसर दो। मुजफ्फरनगर, ईस्ट चंपारण, दरभंगा या फिर वैशाली। आंसर दो जल्दी से। A B C D, Muzaffarnagar, east Champaran, Darbhanga या फिर वैशाली, ठीक है, जल्दी से आंसर दो। हाँ बिल्कुल अबू, आपकी जो क्लास है बोथ लैंग्वेज में ही रहेगी, हिंदी इंग्लिश। जैसे बच्चा हम आपको पढ़ा रहे हैं ना, एक तरफ हिंदी एक तरफ इंग्लिश, ऐसी है, तुम भरोसा ना हो बिल्कुल। बिहार संग्रह करके एक आती है, हैं, बिहार कृषि एक करके संग्रह करके आती है, ठीक है। दोनों आपकी किताबें बहुत अच्छी हैं जो आपके बिहार के लिए हैं, ठीक है, बिहार स्पेशल, ठीक है। चलो आंसर क्या हो जाएगा दोस्त? सभी ने अपना आंसर दे दिया है 97, बहुत बढ़िया। दरभंगा जो दोस्त है ना सबसे ज्यादा पार्टिसिपेट करता है, कौन? दरभंगा। सी जवाब होगा, दरभंगा जो है सबसे ज्यादा आम उत्पादन में आगे है, आपको नहीं पता था आंसर, बहुत सारे बच्चों ने बी भी लगा दिया, सी आंसर सबसे ज्यादा दरभंगा, आंसर हो गया सी, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, जो हमारा फॉक्स, जिसे हम लोग फॉक्स नट वही बोलते हो, फॉक्स नट, कह रहे सर किसे बोलते हैं फॉक्स नट? अरे यार मखाना को बोलते हैं। मखाना में भारतीय राज्य जो सबसे आगे है कौन सा है? भारतीय राज्य जो मखाना उत्पादन में सबसे आगे है कौन सा है? वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, बिहार या फिर केरला? आंसर दो। कह रहे सर आपने जो है पेपर ही बनाया है <laughs> तो आप जो है दूसरे आंसर तो करेंगे नहीं। सही जवाब है, बहुत अच्छे। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर इसमें हो जाएगा हमारा बिहार। क्या हो जाएगा? बिहार। मखाना में नंबर एक। अरे तुम्हें मालूम है ना मखाना के लिए रिसर्च सेंटर भी कहाँ यहीं पे है, ठीक है। आंसर सी हो जाएगा इसका, सोचना ही नहीं था, मखाना के बिहार, ठीक है। अगला क्वेश्चन बताओ, किसको बोलते हैं भारतीय कोपल ट्री के रूप में जाना जाता है? कोपल ट्री के रूप में जाना जाता है, भारतीय कोपल ट्री के रूप में किसे जाना जाता है? A B C D. Indian copal tree के रूप में किसे जाना जाता है? आंसर दो, ए बी सी डी। बहुत अच्छे, आंसर क्या हो गया? कह रहे सर जी इसका आंसर हो जाएगा बी। क्या हो जाएगा? बी। हमारा क्या है? विटेरिया इंडिका दोस्त, वो हमारी क्या है? इंडियन कोपल ट्री के रूप में जाना जाता है। बिल्कुल सही जवाब है आपका, B will be the right answer, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अंतिम क्वेश्चन, द्विवार्षिक खरपतवार, यानी दोस्त आपको बताना है, यानी कि कौन सा बाइनियल वीड, कौन सा है बाइनियल, जो अपनी जिंदगी एक साल में नहीं, दो, दो साल में, दो सीजन में पूरी करता है, बाइनियल बताओ कौन सा है? ए बी सी डी। खुश हो गए होगे ऑल ऑफ this देख के ना, तुम लोग ऐसे हो, कह रहे सर ऑल ऑफ this देखते ना हम सही कर देते हैं। आज ऑल ऑफ this answer भी सही थे, ठीक है, सही थे, सही है। ये आंसर क्या हो जाएगा? ऑल ऑफ these, यानी कि D will be the right answer. अब बहुत सारे बच्चों के दिमाग में आ रहा है कि सर जी ये पेपर आपने जो बनाया है ये आप अपने आप से खुद से बना के लाए हैं। तो दोस्त पहले मैं दिखा दूं, मैंने खुद से कुछ नहीं बनाया, देख लो ये मैंने आपके बिहार जो है BAO का, ये ये देखो बिहार agriculture यूनिवर्सिटी का, बिहार agriculture का ही पेपर है, वो भी पीसीएस का, बीपीएससी agriculture का पेपर ये आपके सामने है। जो पेपर आपको करा रहे थे वो यही पेपर था, देख लो ना, ये देखो मॉडल के एन सिंह देखो ये कराया था, जर्म प्लास थ्योरी बीजमैन कराया, जीनोटाइप फिनोटाइप बेटसन जॉनसन वाला कराया, देखो ट्राइफेड वाला कराया, ये आपका लुधियाना वाला कराया, देखो दोस्तों बैक क्रॉस ये कराया, सोलह सत्रह आपको कराया, सत्रह न्यूट्रिएंट ये सब कराया ना आपको। ये सारे आपके हंड्रेड क्वेश्चंस हैं, ये आपके BPSC के ही आए हुए थे जो मैंने आपके सामने कराए। अच्छा अब एक काम और कर लो, देखो बाइनियल बीड सबसे लास्ट वाला क्वेश्चन था ये, ये हमने आपके सामने करा दिया, करा दिया। अब मेरी और एक अच्छी सी सुनो बात दोस्त, वो ये क्या है, देखो ये एक एसएडीओ का पेपर हमारे सामने और है, वो मैं आपको थ्योरी में देखो दोस्त कहां पर है ये बिहार एसएडीओ पेपर ये है, ये आया था थ्योरी में। अब थ्योरी को भी हमें आपको कवर कराना है। एसएडीओ का पेपर कैसा आया था हम आपको सेशन इस पे भी लेंगे, किन किन चैप्टर से क्वेश्चन पूछे गए थे, पांच किन्हीं पांच प्रश्नों के उत्तर देने थे, कैसे कैसे देने थे, कौन कौन से प्रश्न थे, एक बार अगर आप देख सकते हैं तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मुझे कोई दिक्कत नहीं, रोक के आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। ये आप देख लो, पेपर आपके सामने है, देख लिया। ये दोस्त आपके बहुत सरल पेपर था एक तरीके से बात करो उस टाइम के लिए। एसएडीओ की और जो आरएयू है तो उनकी सॉरी एसएडीओ है और दोस्त जो आपकी BAO है इनकी कट ऑफ आपकी जो बनेगी एक ही मेरिट लिस्ट से बनेगी, जो टॉप के होंगे वो आपके किस में जाएंगे, एसएडीओ जो एसएडीओ में जाएंगे, ठीक है। अब दोस्त अगर आपको एक छोटी सी जानकारी, अगर आप मेरे साथ जुड़ के तैयारी करना चाहते हो तो बिल्कुल आप मेरे साथ जुड़ सकते हो। हमारा बैच शुरू हो रहा है, लाइव बैच रहेगा, agriculture पूरी लाइव रहेगी। क्लास की टाइमिंग आपकी जो रहने वाली है सुबह 10 बजे से शाम को 8 बजे तक रहेगी, ठीक है। आपको बिहार की फैकल्टी बिहारी लैंग्वेज में ही पढ़ाने वाले हैं, वो आपकी हिंदी है, जीएस है और बिहार स्पेशल है, ठीक है। इसके अलावा agriculture की भी सारी क्लासेस रहेंगी, यानी पांच से छह छह घंटे से सात घंटे आपके लाइव रहने वाले हो। आपका सिलेबस फरवरी मार्च फरवरी माह में खत्म कर दिया जाएगा, पहले आप समझ लो, ठीक है। स्टडी प्लान कंप्लीट हो चुका है, लेवल आपका पेपर का बहुत अच्छा रखना है, दोनों लैंग्वेज में यानी हिंदी भाषा और इंग्लिश में रहेगा। आपने अभी अगर तक अभी तक adda247 का मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है तो कर लीजिएगा। यहां पर आओगे, ये इंटरफेस आपके सामने खुल के आएगा। ये हम आज इसलिए बता रहे हैं दोस्त, आज हमारे पास ऑफर है और ऑफर में आपको 80% ऑफ मिल रहा है। विश्वास ना हो तो दो दिन बाद आप भी देख लीजिएगा, आपका जब वही बैच पैंतीस सौ के समथिंग हो जाएगा तब आप देखेंगे, ठीक है। क्योंकि करना तैयारी यार सबको है और बेहतरीन जगह करोगे तो आपको फायदा मिलेगा, पेपर का लेवल आपको समझना पड़ेगा। ऑल कोर्सेज को सिलेक्ट करिए, गवर्नमेंट जॉब एग्जाम को और agriculture को। All courses, government job exam, agriculture को सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। और यहां पर ये आपको दिख जाएगा बिहार BAO एसएओ, ठीक है, बिहार BAO एसएडीओ, ये बैच कंप्लीट आपका है, ठीक है। क्लिक करना इस पे, इसमें आपको ये जो आप देख रहे हो ना, आपको आठ लोग पढ़ाने वाले हैं। सारी क्लासेस आपकी स्टार्ट हो जाएंगी बाईस तेईस तारीख से। रिकॉर्डेड फॉर्म में आपको हम क्या देंगे सर, एक तरफ हम आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में भी देंगे, क्या भैया हिंदी है, जीएस है, बिहार स्पेशल है, एक तरफ लाइव भी देंगे। सर कुछ बच्चों को रहता है कि सर हम जल्दी खत्म कर लें, तो आप वहां से भी पढ़ लो। लाइव आके इसलिए कह रहा हूं क्योंकि दोस्त आप डाउट पूछ सकते हो, हम लोगों से डाउट पूछिए, धड़ाधड़ जितना पूछना है पूछिए यार, जितना पूछना है तुम्हें, लाइव जहां मिल जाए। बाकी हमारी इंस्टा आईडी तो पता ही होगी, नहीं पता सर्च कर लेना सुधांशु उमर 247, ठीक है। इसके अलावा दोस्त आपको फेसबुक पे मिल जाएंगे दोस्त, कहीं मिल जाए आपको, अड्डा पे ही दोस्त हमारे आपको इतने सेशन मिलेंगे, पचास जगह पूछिए आप हमसे, कोई बिल्कुल शर्माने की जरूरत नहीं है। आप तैयारी कर रहे हो, तैयारी आपको बेहतर करने के लिए करना पड़ेगा, ठीक है।
बाय नाउ करना है, यहां पर बाय नाउ करके यहां कूपन कोड लगाना जो बिहार बच्चों के लिए स्पेशल है, ठीक है, वाई सात सौ तिरासी ए, ठीक है, ये आपको 80% ऑफ देगा। क्या देगा? 80% ऑफ, ठीक है। यहां पर जाना, वाई सात सौ तिरासी ए कूपन कोड लगाना और बैच में एनरोल करने से पहले यहाँ कॉइन्स मिलेंगे, ठीक है, सिक्के यू प्रयोग करें, कर लेना, तो आपको ये बैच जो है 2850 में क्या हो जाएगा, इनरोल हो जाएगा। हम आपको सारी चीजें दे रहे हैं, ठीक है। कोई आपको एक क्लास देके अगर दोस्त आपको लुभाना चाहे तो बेकार है। आप मेरी सुबह आ जाओ, आपको एक बजे रोज क्लास होती है, सारी फैकल्टी पढ़ाती है। पहली क्लास मेरी हुई थी, पढ़ लो, आपको लेवल लगे कि आपने हिंदी इंग्लिश दोनों भाषाओं में बोल के पढ़ाया है तो बैच लेना। आपको लगे कि आपने इस लेवल तक लेके टच कराया है हमें, ठीक है, तो बैच लेना। आपको लगे कि दोस्त आप हमसे पढ़ के सिलेक्ट हो सकते हो तो बैच लेना। कोई जबरदस्ती दोस्त नहीं है, बस इतना है, इसका टाइम बहुत कम रहने वाला है, तो तैयारी अभी से शुरू कर दो, आप अपनी तैयारी अब अपनी शुरू कर दो, ठीक है। ये बैच आपका मिल जाएगा, कोड मैंने बता दिया, जो भी मैं पढ़ाऊंगा सबकी पीडीएफ आपको सब लोग देंगे आपको। जैसे ही क्लास खत्म होगी घंटे भर के अंदर आपको पीडीएफ क्या है मिल जाएगी, ठीक है। इसमें सारी चीजें आपकी रहने वाली हैं। फिर भी अगर कोई आपको डाउट रहता है कि सर जी हमें जानना है, बहुत कुछ आपसे जानना है, तो आप हमारी मेल पे आप हमसे कांटेक्ट भी कर सकते हो, ठीक है। Sudhanshu dot Omar at the rate Sudhanshu dot Omar at the rate adda247 dot com पे आप हमसे कांटेक्ट भी कर सकते हो। अगर कोई डाउट रहता तो आप यहां पर हमें कांटेक्ट कर लो, ठीक है। चलो अब मैंने जो आपको बताया इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे आप, ठीक है। ये हमारा जो दोस्त है बैच, उसमें पूरा का पूरा हिंदी प्लस इंग्लिश भाषा में आपकी क्या रहेगी, पढ़ाई रहेगी। जैसे मैंने अभी आपको कराया ना पूरा ये पेपर, बिल्कुल ऐसे ही हम आपके लिए मॉक टेस्ट भी लेके आते रहेंगे, ठीक है, बिल्कुल। आ, सत्यम, हाँ यूपी से हैं, बहुत बढ़िया। टेलीग्राम पर बिल्कुल, चलो ठीक है। <laughs> सर ले लेते हैं महापैक, बिल्कुल सत्यम, अगर आप महापैक में एनरोल करते हैं तो ये आपको ऑलरेडी मिलेगा। और महापैक में जाने का एक फायदा बताते हैं, महापैक में आपको दोहरी वैधता मिलेगी। कैसे? अगर आप महापैक में एनरोल करते हैं agriculture महापैक, तो दोस्त यहां पर आपको डबल वैलिडिटी मिलेगी। ये बैच एक नहीं मिलेगा, ये बैच आपको कम से कम 20 बैच मिलने वाले हैं। आप आरएईओ की तैयारी, आरएचईओ की तैयारी, एसटीए की तैयारी, झारखंड आर किसी तैयारी किसी के भी, ठीक है, नाबार्ड की तैयारी, आईबीपीएस एएफओ की तैयारी, इफ्को की तैयारी, या फिर आप डी ट्रिपल एस बी की तैयारी, या फिर दोस्त आप किसी और एग्जाम के एनएचबी की तैयारी, यूपी कैटेड की तैयारी, या फिर दोस्त आप स्टेट एमएससी एंट्रेंस की तैयारी किसी की भी कर रहे हो, या फिर आप दोस्त इसकी खुद की एग्जाम कर रहे हो, सभी की वैधता रहेगी दो साल अगर आप इनरोल करते हो आज, ठीक है। जहां पर जाओगे बाय now करना, यहां दोस्त जैसे ही कूपन कोड आप लगाओगे वाई सात सौ तिरासी ए, ठीक है, कूपन कोड आप नोट कर लीजिएगा, ठीक है।
कूपन कोड आप नोट कर लीजिएगा वाई सात सौ तिरासी ए। जैसे ही दोस्त आपको कोई दिक्कत लगे यहां पर आ जाओ, इसको इनरोल कर लो आके, ठीक है। इसमें करने के बाद आपको सारे कोर्सेस में एक्सेस मिल जाएगा, सारे कोर्सेस में। और यहां देखो दोस्त, ये वैलिडिटी इसकी कितनी है, बारह प्लस बारह चौबीस महीने। जैसे दोस्त आप इसमें करोगे ना, कॉइन्स को यूज कर लेना, ये आपको सिक्स थाउजेंड के समथिंग क्या आपका आ जाएगा, ठीक है। इनरोल करते हुए कूपन कोड आप याद रखिएगा वाई सात सौ तिरासी ए लगाना है, ठीक है ना, ठीक है, हाँ बिल्कुल सत्यम, आप कर लीजिएगा, कोई दिक्कत हो बताइए। अभी मैं एक क्लास लेके आ रहा हूं जिसमें आपके लाइव डाउट सेशन आपसे बातें करेंगे। कोई आपको डाउट आता है फॉर्म कैसे क्या करना है, मैं आपको कल फॉर्म भरना सिखा दूंगा। पूरा आपका सारा कुछ आपका जो है छोटी छोटी चीजें जो आपको डाउट में आ रही हैं वो सारी चीजें आपकी हम कवर कर लेंगे, ठीक है। बिल्कुल नहीं बच्चा, इसमें सारे बच्चे रहेंगे आपके, ठीक है। बच्चा आप अगर मेरे साथ पहले पढ़े होते मितेंद्र तो आपको इतनी आप जो है ऐसी बातें नहीं करते, ठीक है। आप अगर हमसे एक बार भी किसी चीज के लिए पढ़े होते तो आप ऐसी बातें नहीं करते, ठीक है। चलो, बिहार agriculture स्पेशल बैच ही आपके लिए है, सिर्फ बिहार एग्जाम यानी बिहार BAO के लिए ही बनाया गया है। इसमें आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी है। अगर कोई उत्तर प्रदेश का बच्चा है तो उसे बिहार की जीएस पढ़नी पड़ेगी, बिहार स्पेशल पढ़ना पड़ेगा, कृषि जो है बिहार की पढ़नी पड़ेगी, जो हम सारी चीजें इस बैच में आपको देने वाले हैं, ठीक है। चलो, Radhe Radhe, thank you to all, love you all, अपना ख्याल रखिएगा। एक क्लास होती है आपकी चार बजे मंथन के नाम से, उसे अटेंड करिएगा। और एक क्लास होती है आपकी एक बजे बिहार BAO के ही स्पेशल क्लास होती है, उसको भी आप अटेंड करिएगा। किसी भी कोर्स में एनरोल करते हुए वाई सात सौ तिरासी कोड के साथ एनरोल कर लीजिए, मैक्सिमम डिस्काउंट कोड आज भर के लिए आपका एक्टिवेट है, ठीक है। Bye bye, take care, love you all, अपना ख्याल रखिए।